हेलो एंड नमस्कार, हाली, स्वागर दे आप सभी का, वेरी गूड मॉरिंग, मैं हूँ तंसुक पालिवा, लिंकिंग लॉस अनकेडमिकिस चैनल पर आप सभी का स्वागर थे हैं और साथ-साथ मैं राजिस्तान जुडिशल सर्विस, टू दपॉइंट बता देता हूँ आज कौन सा मुद्दा हम यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं राजिस्तान जुडिशल सर्विस के अंदर इस साल का जो रिकूर्टमेंट आया है, एड़िडाइजमेंट जो आया है उसके अंदर तीन नए कानून, तीन नए एक्ट जोड़े गए हैं जो कि पहले वाले सेलिवस के अंदर नहीं थे यानि कि वो केंडिट जो पहले से आज जो इसकी तयारी कर रहे हैं, उनके लिए बिलकुल नया चीज जो है वो एड़ कर दिया गया है ठीक है, तो उसमें से एक इंपोर्टेंट कानून जो है आज की इस क्लास में हम डन करने वाले हैं कोशिश रहेगी कि एक क्लास आज का कानून खलास कहने का मतलब यह है पूरे के पूरे जो प्रोविजन्स हैं, उनको डिसकस करने का मैं परियास करूँगा और साथ ही साथ न परियास आपको भी करना है इस बात का कि आप उसके एक एक पहलू को समझे हाला कि मुझे आत्म विश्वास है कि आज की क्लास के बाद में जो एक्ट हम डील करने वाले है वो आपके लिए बिलकुल भी ट्रबलसम नहीं रहने वाला है मज़ा आएगा एक नमबर भी कटने नहीं देना है एक्जाम के अंदर राइट ओके चलिए अब उससे पहले सिर्फ इतना कहना चाहूँगा अगर मा लीजिए आज के इस एपिसोड की जानकर ये अपने किसी केंड़ेट के पास में नहीं है तो ये आपका फर्स बनता है कि आप उस तक ये एपिसोड पहुँचाए देखो ध्यानकना जीवन के अंदर एक अकेला ठक जाएगा मिलकर साथ निभाना साथी हाथ बढ़ना कहने के मतलब एक दूसरी के मदद करो आप जब किसी के लिए अच्छा करोगे तो डेफिनेटली वो भी एक और एक रोज आपके लिए अच्छा सोचेगा अच्छा करेगा ओके चले तो स्टार्ट करते हैं अल क्लियर है साउन वीडियो ओके एकदम परफेक्ट है एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे रिप्लाइ कर दो, कन्फरमेशन दे दो फिर हम आज के सेशन को क्या करते हैं, डील करते है ओके, येस, तो मेरे ख्याद से सब कुछ परफेक्ट है, किसी तरगा को इश्यू नहीं अब ध्यान से सुनना इन बातों को यहाँ पर आप एक लेड़ी का पिक्चर देख पा रहा है इस लेड़ी को शायद आप में से कुछ लोग जानते होंगे, कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे जो जानते हों, मैसेज के अंदर नाम लिख सकते है एक्चुलि एट लेड़ी इस भावरी देवी इनका नाम जो है, वो क्या है, भावरी देवी इनका नाम है राजस्तान में इस नाम से दो चर्चे बड़े फिरमस है राजस्तान के अंदर दो चर्चे बड़े फिरमस है एक तो रिसेंट के अंदर जो भावरी देवी सीडी वाइरल, सीडी कांड हुआ था है ना उसके बारे में वो एक negative news है वो जो news है वो एक negative नकारात्मक टाइप की news है लेकिन ये जिसके बारे में अपन जिक्कर कर रहे हैं वो एक positive segment है राजस्तान की history का आज आप मैंसे ये episode जो देख रहे हैं और भारत की अगर आवादी की भी बात करें तो लगबग आदी आवादी जो है महिलाओं से बनी हुई है महिलाएं जिनके अंदर hardly 20-30% है जो working place यानि की working mode पर है बाकी अभी भी घर के कामकाज को अच्छे तरीके से सम्माल रहे हैं सामझने की कोशिश है जो करने वाला है अब हुआ ये था पहले मैं आपको इस महिला की कहानी बता देता हूँ ये महिला एक साथिनी थी जो women's and child development जो महिला विकास विपागवला होता है उसके अंदर को इस साथिनी नाम का एक बाद होता है उस पर कार्याद कर दी इस महिला तो रुग गया लेकिन अगले दिन उन्हों तो बालविया कर दिया लेकिन उन्हों ने इस महिला से एक अजिब तरीके का इट बांग लिया और एक मौका पाकर पांच यूवग जो है जब ये अपने पती के साथ खेत के अंदर cultivation खेती वेकर कुछ कर रहे थे तो वहाँ पर जिन्दकी महीं पर खतम हो जाता है और उससे भी बुरा एक अनुभव रहता है बुरा एहसास रहता है ऐसी महिला के साथ में तो ये ऐसी दुरगटना कह दिए मतलब गरत घटना जो है वो रास्तान के अंदर हुई थी और उसके बाद में इस मामले को कोर्ट वोट में और फाइनली जो है 1997 के अंदर 1997 के अंदर जजमेंट आया विशा का बनाम राजस्तान सरकार के नाम से और उसके तहट वर्क प्लेस पर सेक्शल हरेश्मेंट को कैसे रोका जाए कैसे प्रिवेंट किया जाए उसके समन्द में गाइडलाइन जो है जारी की गई क्या किया कि है वहाँ पर गाइडलाइन जो है वो जारी किया गया था इसके बारे में पहली गाइडलाइन पूरे भारत में सिर्फ राजस्तान के नहीं पूर लवर इंडिया के अंदर जो पहली गाइडलाइन थी वो कौन सी थी सेक्शल अरेस्मेंट के समन्द में विशा क से सुनना 2013 के कानून की नीव जो है ना वो 1997 में रखी जा चुकी थी यह हिस्ट्री है यह कहानी है इस पूरे कानून की 2013 का कानून 9 दिसंबर 9 दिसंबर को यह कानून जो है अपने आप में क्या हुआ था परभावी हुआ था और साथ ही साथ में जादा नहीं है इसके अंदर 8 chapters है और 30 sections है कितने यह सारी point वो है जो exam में आप से direct in direct में में पूछे जा सकते है 9 दिसंबर 2013 यह effective date है दूसरा total इसके अंदर 8 chapters को involve किया गया है और 30 इसके अंदर sections है 30 क्या है इसके अंदर sections है अगर आप लोगों ने अगले 1,5 घंटे तक द्यान से सुनना मेरी बात को eye contact मना के चीज़ कह रहा हूँ आपके दिल और दिमाग को चूनी चाहिए अगर आप लोगों ने अगले 1,5 घंटे तक पूरी dedication के साथ पूरी तनमयता के साथ इस lecture को attend कर लिया यकीन मानिये इसके बाद सिर्फ एक बार आपको revision करना है और मजाल है exam के अंदर की कोई number हमारा cut जाए करोगे ना promise बताइए मुझे हिलना नहीं एक सेके लिए चाहे पानी जो भी खाना वाला है सब मंगवादो टेबल पर नजर नहीं हटनी चाहिए इस lecture से चाहे कितने भी candidates है कि इस बात से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता अगर मेरी class को एक candidate भी देखे काया तो by God's दिल से कह रहा हूँ उसी तन में ताके साथ में उस lecture को डिलिवर करोंगा बस जहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा तक इचे सब्तों के पहुँचनी चाहिए चलिए अब शुरू करते हैं यहाँ पन तो देखो यह वाला मामला था विशा का एक तो इस case का नाम याद रखना जहाँ से सारी situation को जो है originate किया गया था दूसरा आपको ध्यान में रखना है effective date, तीसरा total chapters, कितने, चौता total sections, कितने है और अब हम शुरू करते हैं इस episode को देखो कई बार क्या है कि कहते ना कि picture बोलती है कहानी बोलती है तो वैसा के वैसा सीन इस तरह की situation में आता है workplace पे पहली बात तो क्या है आज कल का जो है आज तो छोड़ो फिर भी मामला ठीक है पहले parents बच्चों को पढ़ने बच्ची को पढ़ने वढ़ने के लिए नहीं बेज़ते है school वगरा के ने के करना है क्या है अब पता चला एक लिटल बात बता रहा हूँ एक यंग्स्टर के नाते आपको बात बताता हूँ जब वाइफ जो है ना working mode में होती है working status में होता है तो फर्क पढ़ता है यह कहना गलत है कि वाइफ की कमाई कितनी होती होगी अरे जितनी भी होती है फर्क पढ़ता है जब एक दिवार गिरती है जब एक मान लिजे दिवार चुड़ो हाती की बात करूँ मैं अब मान लिजे हाती जो पागल मंती भूम रहा है एक सलाक की भी उसके पहरें बांदी जाए ना तो फर्क तो पढ़ता है स्पीड तो रुक दी है कहने को तो ट्रेन की इतनी स्पीड होती है उसको कोई नहीं रोक सकता लेकिन हकीकत यह है ट्रेन जब प्लेटफॉम पर आके खड़ी होती है तो उसके करमचारी इस ट्रेन को 30 लाखों से ही है लोहे की इतनी बड़ी गाड़ी को लोही की छोटी सी जंजीरे बान दिये रख सकती है कहने का मतलब यह जीवन के अंदर हर कॉंट्रिबुशन बहुत माहिने रखता है और आज की समयंगाई की दोर में तो भाईया हस्बन माई दोनों का वरकिंग होना जरूरी है वरना बच्चों को अच्छी वाली परवरिश वगरा जो है वो नहीं मिलने वाला यह फैक्ट है आप चाहे इसको एगरी करें या नहीं करें यह हकीकत है इस बात को आज कर के पैरेंट्स को समढ़ना चाहिए कि अगर उनको अपनी बच्ची का भविश्य अच्छे से सिक्यूर करना है तो लेट एजूगेट हिम एंड क्रेडिंग हिम और उसको वर्क प्रॉफाल में सेट करा हूँ पट प्रॉब्लम पता क्या आती है उन पैरेंट्स का दर्द क्या है बच्ची जब वर्क प्लेस पर जाती है तो लोग मौका नहीं छोड़ते छेडा खानी करने का किसी इंकिसी बहान से क्योंकि जेंडर जो है एक तरीके से अलगी टाइप का एक पॉइंट ओफ कह दीजी अब्यूजिंग अबिजनेस बना हुआ है जहाँ पर जाने इन जाने में चीजे होती हुथी जबर्दस्ति टच कर देना जाते-चैक अवे कंदा टच कर दिया या फिर कोई अकेला मौका देखा पता चला कि हाँ ये अकेली काम कर रही है वगिरा तो वहाँ पर जाके जबरदस्ती उसके भवरे की तरह डोलते रहे ना, कुछ उनको बाते करना, जबरदस्ती चाहे, कॉफी ओफर करना और कोशिच करना कैसे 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 उससे sexual favor लिया जाए देखो 80% fact यही है, जब एक आदमी किसी औरत की मदद करता है ना, तो उसके पीछे उसका intention bona fide नहीं होता है, 80% मामले कह रहा हूँ, मैं 20% bona fide मामलों की बात नहीं कर रहा हूँ एक औरत जिस आदमी के कारण रोती है, और उस औरत के आसू जो आदमी पहुँचता है, तो उस आदमी 80% category जो है ना, उनका malafide intention होता है, वो उस महिला से कहीं कहीं sexual satisfaction लेना चाहते हैं अब यह बात सोचना है कि इसलिए महिला को कौन कौन सी चीजों के बारे में जाना है, तो वही हमारा topic है, वही हमारा purpose है और उसी के according क्या करने वाला है, आज की इस class को अच्छे से deal करने वाला है, चलिए, तो देखो अब neutral हो के कानून को पढ़ना है ध्यान दखना, अगर आप एक female candidates हो, तो आपको partial होके इस कानून को नहीं समझना है आप एक male candidates हो, तो आपको इसलिए नहीं पढ़ना है कि तो महिलाओं का कानून neutral approach के साथ नहीं, क्यों judge हमिसा neutral होना चाहिए चलिए, अब यहाँ आपर शुरू करते हैं, main बात को देखो, अब हमारे पास में कहने को तो section 1 से लगा कर 30 हैं, लेकिन क्या उन सारे section को deal करने का कोई करम होगा क्या, कोई तरीका होगा क्या, obviously yes सबसे पहले इस कानून के अंदर हम preamble को क्या करने वाले, deal करने वाले, preamble के aspect को अच्छे से हमें समझना है, जानना है preamble क्या होता है, preamble basically किसी भी कानून को बनाने का object क्या है, उसको identify करवाता है, yes or no, ठीक है, अब यहाँ पर preamble जो है बहुत बड़ा है, अगर आप इसका preamble देखेंगे, इस कानून का, बेरेक्ट अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है, तो तुरंत आप इ इसके PDF format से study करना, यहाँ पर मेरा हाथ में बेरेक्ट है और इसका preamble जो है मैं आपके सामने खोल के रख रहा हूँ, देखो, basically क्या है, इस preamble के अंदर एक, दो, तीन, चार और पांच paragraph जो है mention कर रखें, लेकिन पांच paragraph मैसे सबसे महत्वपुन जो चीज है, वो क्या है, उसको समझने की हमें यहाँ पर क्या करना है, कोशिश जो है करना है, देखें, preamble वाले aspect से सुरू करते हैं, preamble के अंदर दो बाते हैं, exam में पूछी जा सकती है और exam में preamble को पढ़ नहीं पाओगे, इसलिए ध्यान से समझना उद्देश्य का को, देखें, क्या होगा य यानि कि इस कानून का purpose क्या है, पहली बात ही है, और दूसरा, why, reason क्या है, इस कानून को बनाने के पीछे, इसको कानून को इनेक करने के पीछे क्या क्या कारण है, वो बारे में, ठीक है, purpose बड़ा clear है, purpose आपको मिलेगा, यहाँ पर पैरावन जो पहला paragraph है, वो इसके बारे में बात करता है पहले paragraph की language का लिखी हुई है this act and provide protection against sexual harassment of women at workplace and for the prevention and redress of the complaint of sexual harassment for matters अब देखो यहाँ पर क्या है sexual harassment के matter को रोकने के लिए और जब sexual harassment का matter हो जाता है तो उसकी complaint कैसी होगी उस मामले का redressal कैसे होगा उस बारे में यह बात करता है यह पहला paragraph हो गया purpose अगर mains के examination हमसे पूछा जया what is the purpose of this act तो आपको preamble का answer यहाँ पर देना है पहली चीछ दूसरी चीछ इस कानून को क्यों बनाया गया तो इस कानून को बनाने की पीछे preamble में दो बातों का जिक्र कर रखा है ठीक है short में बता रहा हूँ पहला तो है constitutional background पहला क्या यहाँ पर सविधान के अंदर जो है वो उन बातों का जिक्र कर रखा है जिसके कारणी act इनेक्ट करना जरूरी था और दूसरा international law कह दीजिए या फिर जो अलग-अलग टाइम पर convention होती है उने कह दीजिए उनके according हमारे सविधान के अंदर specifically कहीं articles है और मैंसे कुछ articles का अगर मैं आपके सामने जिक्र करूँ तो जैसे article 14, equality, आदमी काम कर रहा है और अदमी काम कर रही, equality होनी चाहिए article 15 से connect होता है उसके बाद में article 21 हर महिला को अपनी dignity के साथ जीने का अधिकार है then after उसके अंदर जो है आप समयाद है आपको तो article 191 में clause आता है जो freedom of trade profession की बात करता है freedom of trade profession की बात करता है एक चीज़ मैं आपको बता दूँ with due respect to the dignity of advocacy लेकिन हकिकत यह है कि महिलाओं के साथ sexual harassment के मामलों के अंदर advocacy के मामले भी कम नहीं है कहीं महिला advocate उनके लिए बहुत difficult है आप यकीन करें या नहीं करें हकिकत यह भी है कि 50-60% यंग जो female advocates होती है वो शुरुआती स्टेश पर court को अगर join करने की कोशिश करती भी है तो कुछ एक टाइम मैं छोड़ देती है within few days या few weeks वो जौब को छोड़ देती है आप कहीं कारण इसकी पीछे जो उसका कलिक साथी advocate उसके दवारा इस तरह सा कुछ छेटा कच्छी करना कमेंट करना वगरा दूसरा उसका कारण है court में जहां पर उसको एक supportive environment नहीं मिलना हाला कि इसी बात पर हमें appreciate भी करना चाहिए कुछ senior advocates वगरा को और कुछ judges को भी जो वाकई में female advocate जिब होता है तो उसको एक special dignity देता है एक special preference दी जाती है कहीं कहीं और यह वाकई में सरानी है क्योंकि advocacy का field है ना देखो हम लोग क्या है हम LLB कर चुके वाले advocate है या हम LLB कर रहे है बविश्चे के अंदर हम लोग judge बनना चाहते है इसलिए वो field जो हमसे जुड़ावाए उसके बारे बात करनी तो बहुत ज़रूरी है तो इस field के अंदर महिलाए advocacy में नर के बरावर है और जो महिला advocacy के अंदर अपने कदम जमा लेती ना मांग के चलो कि उसके promotion उसके elevation की संभावना है एक male candidates के मुकावले कहीं जाता है क्योंकि है ही नहीं female advocate है ही नहीं आज ये domestic violence के मामले family court के मामले महिला है बहुत अच्छे से deal कर सकती है इसलिए यहाँ पर हमें ये बात को भी समढ़ना चाहिए कि कौन कौन से loophole भी है कभी भी जीवन के तरगेट को fix मत बना के रखो ये मत सोचो कि यार बस ये हुआ तो ठीक है वरना मेरी जिन्दी की निरस्त है आपने से कई candidate है जुडिशी के तयारी की भी होगी नहीं हो पाया सकती है और फिर आप उन्होंने तयार वेट छोड़ देगा आप कुछ नहीं होना है और बस फिर लग गए अपने normal routine के अंदर नहीं advocacy को मिसला last option जरूर रखना अगर आप एक law graduate है या होने वाले है last option जरूर रखना किसी भी कानून को इसलिए भी अच्छे से पढ़ो ताकि वो आपके लिए एक भविश्य का निर्मान भी कर सके तो ये चार आर्टिकल जो है इनके लिए ये कानून को इनक करना जरूरी था और ये बात कहां लिखी गई है ये बात पैरा second के अंदर mention कर प्रियंबल तो इस कानून का जो प्रियंबल है वो किस तरीके से डील करता है ये इसका फंडा है ओके इग्नौर नहीं करना है प्रियंबल को उद्देश श्रीका को इग्नौर नहीं करना है उसकी भी basic structure समझ के रखेंगे that's all तो फिर किसी तरह का आगे हमें कोई issue वगरा ज साथ मैं 30 sections हैं लेकिन 30 section को मैं 1,2,3,4 के format में नहीं पढ़ने वाला traditional method से बात नहीं करेंगे ठीक है उस method से बात करेंगे जिससे logical connectivity mind में set हो सके एक शब्द होता है charging section जहां से सुनना charging section ऐसा section जिसके कारण उस act को एक effect मिल रहा है उस कानून को एक प्रभाव मिल रहा है उस section को कहा जाता है charging section ठीक है अब यहाँ पर जो charging section है ना वो है आपके section 3 का clause 1 section 3 के अंदर दो सब section है section 3 जो है वो अपने आप में दो भागों में divide होता है अगर मैं इसको section 3 का post-mantum करूं तो किस तरीके से structure बनेगी उसको जानने की कोशिश है जो कीजेगा एक बात आपको कह र management act को नहीं पड़ा है तो पहला attempt आप self study से मत करना आज पहली बार में ये मना कर रहा हूं कि कुछ कानून के अंदर आप self study directly नहीं करें पहले उस कानून का एक basic structure basic funda समझे उसके बाद उस कानून की self study करना वरना mind में अगर गलत interpretation चला जाता ना तो उसको ठीक करना बहुत प्लैन लोहे पर कलर करना आसान होता है इस बात को हमेशा याद रखना ठीक है अब देखो क्या है section 3 के अंदर दो बाते है section 3 के अंदर एक तो है section subsection 1 और दूसरा है subsection 2 अब subsection 1 क्या कहता है जरा निकाली एक बार section 3 के subsection 1 पर आ जाओ और सिर्फ एक line है no woman shall be subjected to sexual harassment at any workplace ये इस पूरे कानून की line of the act है जैसे man of the match नहीं होता है this is the line of the act तो यहाँ पर क्या है इसमें लिखा हुआ है कि किसी भी महिला को कोई भी महिला जो है उसके साथ में क्या नहीं होना चाहिए sexual harassment जो है वो नहीं होना चाहिए कहां पर नहीं होना चाहिए तो workplace पर उसका sexual harassment जो है वो नहीं होना चाहिए at workplace ठीक है ये line यहाँ पर mention कर और अब यहां से यह शब्ध हमारे पास में आता है sexual harassment, यहां से यह basically शब्ध आता है, अच्छा, अब section 3-2 को सोचो, क्या गलती होती उसको feel करना, अगले 5 मिनट के अंदर, चीजों को अच्छे से observe करना है आपको, यह आपका logical परिक्षा होने वाली है, ओके अगले 5 मिनट तक आप अपने मस्तिक्स को किस तरीके से इस्तिमाल करते हो, कानून पढ़ते समय, उसका challenge है, ठीक है, देखो, अगर मैंने section 3-1 के just बाद में section 3-2 पढ़ लिया, तो कितना बड़ा damage हो सकता है, उसको समझने की कोशिश करना, अब उस damage को समझाने के लिए, मैं आपको एक जगा पर लेके चलता हूँ, section 3-2 के अंदर, sexual harassment का एक मतलब समझा रखा है, लेकिन यह जो मतलब समझा रखा है, यह इसकी advance meaning है, लेकिन कहीं पर लिखावा तो है न अब हम ठैरे भॉले भाले जी, 3-1 के बाद फुदक कराएंगे, 3-2 पर उसको पढ़ने बैठ जाएंगे, और क्या लिखा हूँ 3-2 के अंदर, the following circumstances, among other circumstances, नोट करना है इस बात को, among other circumstances, यह other circumstances क्या हो रही है, समझना, ठीक है, if it occur or is present in relation to or connected with any act or behavior of sexual harassment, may amount to sexual harassment, यह क्या लिखा लास्ट मां समय में नहीं है, क्या लिखावा है, any act or behavior of sexual harassment, may amount to sexual harassment, मतलब क्या है, कि sexual harassment का मामला, इस मामले के अंदर sexual harassment कहलाएगा, राम का फाई, लक्षमन है, लक्षमन हम गई, राम है, इसलिए वो राम कहलाएगा, और एक confusion हो जाता है मामला, अब देखो, अब इसको के clause N को, N for New Delhi, ठीक है, यहाँ पर जाऊं, और यहाँ पर जो एक definition दे रही है, sexual harassment की, उसको समझने की कोशिश करूँ, तो मेरे सामने एक structure आएगी, Indian Penal Court, Chapter 16, Section 354A के अंदर sexual harassment को समझाने का अच्छा परियास किया गया, 354A में जो परिबाशा दे रखी है, ध्यान से सुनना, Indian Penal Court के IPC के section 354A में जो definition दे रखी है, as it is copy-paste की गई है, वापिस सुन लो, as it is copy-paste की गई है, हाँ, थोड़ा सा क्रम उपर और नीचे किया गया, वहाँ पर आपको चार clause मिलेंगे, यहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, उन चार clause में ऐसे पांच clause निकालके रख दिये, बाकि डिक्टो सेम चीट को फॉलो किया गया है, कैसे, आईए ज़रा समझते हैं आप, देखो, section 2N के अंदर जो है न, इन्होंने 5 point, बेरेक निकालो बेरेक के साथ साथ पढ़ेंगे ताकि चीटों को समझ सकें, sexual harassment includes, पहली बात तो inclusive परिबाशा है, note करना इस बात को, anyone or more of the following, unwelcome act, underline करना शब्द को unwelcome, मतलब, unwelcome का मतलब क्या, without consent, अब इस एक word से पता चल जाता है, कि अगर workplace पर भी महिलाने consent के साथ, अगर कोई ऐसी जिसको महिलाने desire नहीं किया था, okay, unwelcome act or behavior, whether directly or by implication, चाहे वो directly हो, चाहे वो implication के मतलब से हो, namely, क्या क्या है, सबसे पहले यहाँ पर शब्द दे रखा है, वो है आपकी physical contact, आप चाहे तो note भी कर सकते हैं, और नहीं, तो फिर आप telegram group से connected हैं, आप फिर से कह रहा हूं, अब द internet बंद बंद हो जाएगा, तो class learning नहीं लेनी है, इसलिए आपको YouTube पर, linking laws के channel पर, telegram के channel से connected रहना है, ताकि आपको तुरंत कोई भी चीज का notification वगर आ सेगर, आप उस class को attend कर सकें, तो पहला क्या point आ गया, physical contact करना, मतलब सारेरिक संपर्क करना, दूसरा क्या है, दूसरा य जो point आएगा, वो क्या आएगा, यहाँ पर, sexual remark, sexual remark, ठीक है, चौथा क्या point दे रहा है, show pornography, मतलब कहीं कहीं जो है, असलील चीजे show करवाना, और office में महिला बैटी है, उसके सामने जबरदस्ती है, उसके side में कहीं पर आप कोई blue भी खोल के बैट जाते है, उसका sound बढ़ा तो unnecessary उसको interact करवाना, तो show pornography, यानि कि यहाँ पर चौथा point कौन सा आजाएगा, असली चीजे दिखाना, ठीक है, और पांचवा point क्या आ रहे हैं यहाँ आपर, any other unwelcome physical, verbal, non-verbal conduct of sexual nature, मतलब other sexual act, कोई भी other sexual act जो अपने आप में क्या है, unwelcome है, यानि कि other unwelcome sexual act, अब देखो यह पांचवा point जो है ना, इसने अपने आपको inclusive बना दिया है, अब other के अंदर तो कुछ भी आ सकता है, चाहे वो physical हो, नोट करना, चाहे वो physical हो, चाहे वो verbal हो, चाहे वो non-verbal हो, हना, सारी चीजों को cover कर दिया है, इसके अंदर, पांचवा जो point है, यह अपने आप में इस definition को inclusive बना लेता है, किसी भी definition के अंदर, अगर last point, any other लिखा हुआ होता है, तो समझ जाना वो definition अपने आप में inclusive तरकी है, लेकिन, अब 354A में अपन जाएंगे न, तो 354A में उस परिभाशा को उन्होंने थोड़ा specific रखा है, वह पर सिर्फ आपको चारी ground मिलेंगे, पहला ground, दूसरा ground, तीसरा ground, चौथा ground, ठीक है, इस वाले point को 354A में इसी के अंदर cover कर रखा है, physical contact के अल point के अंदर इन्होंने इसको cover कर रखा है, खेर जो भी हो, यह तो है sexual harassment की basic परिभाशा, basic चीजों के अंदर, तो 5 बाते आपको ध्यान में रखने है, पाच बाते कौन-कौन सी, अगर physical act करता है, तो sexual favor मांगता है, तो sexual किसी तरह किसे comment करता है, टिपनी करता है, तो pornography दिखाता है, तो या फिर other कोई sexually unwelcome act, ठीक है, यह पाच बाते sexual harassment के अंदर आती है, यह बात note कर लेना, sexual harassment S शब्द से start होता है, और S के अंदर पाच element इन्होंने दे रखे हैं, तो sexual harassment के अंदर पाच act आते हैं, अब इसी परिभाशा को, अब point note करना, अब मैं 3-2 पे आ रहा हूं, मैंने आपको कहा था, 3-2 पहले नहीं पढ़ना है, पढ़ लिया तो गरबर हो जाएगा, तो 2-N को पढ़ने के बाद में फिर आओ आओ आप इसके उपर, अब 3-2 को जानने की कोशिश करना, section 3-2 क्या कहता है, अलग-अलग circumstances दे रिखे हैं, जिसमें उन्होंने कितने 5 point और दिये हैं, और वो भी sexual harassment कहलाएंगे, यानि कि ये जो है ना, ये एक advance है, ये advance परिभाशा है, किसकी sexual harassment की, लेंगी कुत पिड की advance परिभाशा है, जहां पर भी 5 बिंदू दे रिखे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पाचवा, कौन-कौन से बिंदू है, underline करना, देखो, पहला बिंदू दे रिखा है, preferential treatment, अब जैसे एक ही काम है, male ने भी किया, female ने भी किया, male को preferent दे रहे हैं, female को नही दिया, do you know, आप लोगोंने सुना होगा, कि फिल्मों में अक्सर ऐसा होता है, कि जो female model, director के साथ में compromise करने के लिए तयार हो जाती है, उसको chance मिल जाता है, movie के अंदर, आप लोगोंने सुना होगा, देखो, practical बात करें, इसमें चुपाना क्या है, जो हकिकतें वो कर सकता हू ना, boldness के साथ बात कर सकता हूँ, ना, कानून ही ऐसा पढ़ रहे हैं अपन, कानून ही ऐसा पढ़ रहे हैं, जहां पर अगर मैं आपको खुलके नहीं बताऊंगा, तो कहिं की चीज़े clear नहीं होगी, होता है ऐसा, बॉलिवूड movies के अंदर बहुत आम बात हो चुकी है, modeling क अंदर बहुत आमाज हो चुकी है, और अकिकत तो यह है, air hostess, हम लोग सब जानते है, air hostess, इनके साथ भी कई जगा ऐसी चीज़े उनको face करनी पड़ती है, literally fact यह भी है, पहली बात हो यह है, हम किसी भी company इमने को define नहीं कर रहे है, नॉर्मल बात कर रहे है, ठीक है, जैसे क मान लीजे, उसको promote करना है, तो उसके साथ के late night party attend करनी पड़ेगी, आपको यह करना पड़ेगा, अब वो भी उसके लिए क्या है, एक तरीके से harassment है, तो सोचने वाली बात है, ऐसी कई सारी चीज़े होती है, अब यहाँ पर हमें 5 बातों को समना, preferential treatment, तो पहला बिंदू, preferential treatment, दूसरा detrimental treatment, मतलब उसके अहित में कोई वेवार करना, तीसरा उसको धमकी देना, कि मैं देखता हूँ तुम कहा काम करती हो, है ना, हमारे organization को छोड़ रहे हो, मैं भी देखता हूँ तुम्हारा कौन तुम्हें जॉब पर रखता है वगरा वगरा ऐसा करके, और होता भ organization जहाँ पर वो जॉइन कर रही है ना, वहाँ तक indirectly एक सूचना पहुचा दी जाती है, उसके character के समन्द में, कि be aware सरी, मैला ने हमारे organization में ये चीज़े हो, आपको ध्यान रखना है, है ना, तो इस तरीके से threatening करना, अला कि अगर ऐसा act किया जाता है, तो तो अपने आपने और भी offensive है, लेकिन threatening करना, यानि कि employment threat देना उसको, उसके बाद में fourth point दे रखा है, offensive work environment या hostile work environment, और last में दे रखा है, humiliating treatment, मतलब अपमान जनक उसके साथ में आचरन करना, तो कौन को से बिंदू यहाँ पर mention कर सकता है, देखो सिर्फ और सिर्फ, एक definition को मैं थोड़ा detail में explain कर रहा हूं, बाखी की definition हम लोग सिधा bare act से ही cover करेंगे, क्यों कि जो कानून हम पढ़ने वाले, उस कानून का सीधा संपर्ग यहाँ से आएगा, ओके, चले, तो यहाँ पर पहला point क्या आ रखा है, पहला आ रखा है, preference देना, तो यह मैंने पहला point लिख लिया, एक तरीके स प्रात्मिक्ता देना, दूसरा क्या लिखा हुआ है, detrimental, detrimental बोले तो अहितकर, तो दूसरा बिंदु आ जाएगा, यहाँ पर detrimental behavior करना, तीसरा क्या point लिखा हुआ है, उसको employment threat देना, यानि कि उसको एक तरीके से धमकी देना, या तो present employment के बारे में, या future employment के बारे में, उसके में, एक तरीके से उसका जो work environment है, work environment को क्या बनाना, hostile बनाना, उसके against बनाना, ठीक है, और last में क्या mention कर रखा है, humiliating यानि अपमान जनक, अपमान जनक व्यवार है, जो करना, यह आपके इस category में आ जाएगा, अपमान जनक, तो यह 5 बाते हैं, लेकिन यह 5 बाते हैं आपको तब पढ़नी है, जब आपको इन 5 बातों की बारे में जानकारी है, तो अब मुझे बताओ, जब आप exam के अंदर, suppose को remains के exam में आपसे पूछा गया, कि explain the sexual harassment, तो आप सिर्फ section 2N लिखकर आओगे है, section 3, 2 भी लिखना जरूरी है, quickly answer दीजेगा मुझे, section 2N से ही काम चल आप में section 3 का, subsection 2 भी mention करके आओगे, obviously वो भी ज़रूरी रहेगा वहाँ पर, दोनों को आपको क्या करना है, mention करना है, तब कहीं जाके sexual harassment की परिवाशा अपने आप में clarify होगी, okay, चले, अब आगे बढ़ते हैं आपर, तो ये तो basic मुद्दा discuss के आम लोग आने, कि sexual harassment क्या ह होता है, अब अगले 10 मिनट के अंदर, इस पूरे कानून की जो basic कहानी है, वो आपके सामने रखने वालो, अगले 10 मिनट तक अगर आपने पूरा attention रख लेना, तो आप basic मोटा मोटी रूप से, इस कानून की structure का समझ जाओगे, अगले 10 मिनट तक हम लोग कोई interaction भी नहीं कर जाओ कि हम कोई particular कानून को पढ़ रहें, बिल्कुल normal बात आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है, सबसे पहली बात तो यह है, कि एक महिला जब किसी organization में काम करती है, ठीक है, और उसके साथ अगर किसी तरका, जो हम लोगोंने section 2N पढ़ा है, जो हम लोगोंने section 3.2 पढ़ा है तो जब किसी महिला के साथ में 2N होता है, या फिर 3.2 होता है, मैं थोड़ा section में बात कर रहा हूँ, ताकि आपके mind में section भी छप जाए, जब किसी महिला के साथ में 2N हो या 3.2 हो, तो उस महिला को कहा जाता है, agreed person, ठीक है, आप क्या कहोगे उसको, एक तरीके से agreed person, section 2 जो है है हमारा, वो 16, 16 definition लेकर बैठा है, section 2 जो है, उसके अंदर total 16 आपको अलग-अलग definition दे रखी है, लेकिन काम की definition तो 4-5 ही है, काम की definition सिर्फ 4-5 ही है, अब section 2 के अंदर, जो सबसे पहली definition है, वो यही आ रही है, agreed woman, तो पहला definition क्या आ रहेगा, व्यतित महिला, एक चीज ध्य अपना sexual harassment जो है, महिला के साथ हो रहा है, तो यह कानून अपलाई होता है, अगर sexual harassment किसी male person के साथ में हो रहा है, होता भी है, ऐसा नहीं कि यह impossible बात है, male person के साथ में भी sexual harassment हो सकता है, लेकिन वो इस कानून से governed नहीं होगा, ठीक है, तो यह महिला क्या कहलाती, agreed woman, agreed woman का two clause A, two के clause A में इनोंने इसको बता रहा है, अब इसके साथ sexual harassment करेगा कौन, कौन कर सकता है, तो इसके साथ sexual harassment करने वाले दो person हो सकता है, ध्यान से सुनना, यह aspect बहुत महत्तपूर है, workplace पर दो लोग जो हैं उसके साथ गलतकारी कर सकता है, पहला तो उस organization का कोई employee, और दूसर उस organization का employer खुद, ठीक है, तो यहाँ पर employer यानि की new jack, जो काम देता है, उसको बोला जाता है employer, और जो उसके साथ में काम कर रहे हैं, उसके under में काम कर रहे हैं, वो कहलाते है employee, ठीक है, यह दो person क्या है, उस महिला के साथ में sexual harassment कर सकते हैं, अच्छा, अगर माल लीजिए, को office में काम कर रही थी, वहाँ पर कोई बाहर का customer आता है, वो customer आके उस महिला के साथ में को इस तरह की हरकत करता है, क्या उसको भी इस act के तरह गवर्ण करेंगे क्या, जवाब होगा, नहीं, उसको यहाँ पर cover हमें नहीं करना है, ठीक है, इन दोनों को, यह जो employer और employee है, इनक component को specifically 2 के clause M के अंदर mention कर रखा है, अब section 2 का, जो आप clause M देखेंगे, तो वहाँ पर आपको specifically किसके बारे में जिक्र मिलेगा, वहाँ पर मिलेगा, respondent प्रतिरती means a person against whom the agreed woman has made a complaint under section 9, section 9 के अभी देखते हैं, तो प्रतिरती यहाँ पर आ गया, तो यह क्या है, 2 का clause M है, इन द दोनों के खिलाब complaint होगी, complaint किसके समझना है, 2N या 32 के बारे में, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा, complaint जो है, इस situation के अंदर कौन करने है, मतलब किसके पास की जाएगी, यह point समझना, यह बड़ा महतुपोन मिन्दू है, complaint है जो कहा की जाएगी, यह तो समझ कि हमके परिव बाद है, जो दर्द किया जाएगा, अच्छा मजधार बात ही है, कि CRPC जब पढ़ते हैं, तो महाँ पता चलता है, कि आप जो complaint है, वो oral या return, दोनों मैं से किसी भी तरीके से कर सकते हैं, जैसे FIR है, oral भी दे सकते हैं, यह पुलिस वालों की duty है, कि वो क्या करेंगे, उसको और reduce कराएंगे, return के अंदर, लेकिन यहाँ पर थोड़ा मामला अलग है, यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आपको return में ही करनी पड़ती है, ठीक, तो complaint कहाँ पर करेंगे, तो complaint की जाती है, committee के सामने, अब ध्यान से सुनना, अब पूरा एकदम कहानी में twist आने वा महिला का, तो उसके बारे में तो पूरे expressive प्रावधान है इस कानून के अंदर, लेकिन इस कानून की एक कमी है, कि employer अगर ऐसी चीट करता है न, तो उसके बारे में not complete detailed, employer के द्वारा अगर उस महिला से किसी तरह का sexual harassment किया है, तो उसकी proceeding में किस तरीके से मामला चलेगा, उस को सजा कितनी हो सकती है, उसके ओपर क्या क्या पैनल ओर्डर लगाए जा सकते हैं, उसके बारे में ये जो दो जा तेरा का कानून है, ये खुल कर बात नहीं करता है, बात करता है, थोड़ी सी बात इसने की है, लेकिन खुल कर बात नहीं करता है, ये बात ध्यान में रखना लेकिन employee के समंध्र खुल कर बात की गई है employee के समंध्र सारी बात लिखी है कि इस तरीके से मतलब उसको क्या किया जा सकता है उसकी salary मैं से deduction किया जा सकता है ठीक है employee के बारे में यह act यह खुल कर बात नहीं करता है यह point generally याद रखना अब देखो हम discuss कर रहे थे committee के बार है committee यानि की समिती अब इस कानून के अंदर जो है ना इस कानून में दो तरह की समिती का जिक्र यहाँ पर specificly हो रहा है ठीक है दो तरह की समिती कौन-कौन सी है देखो एक तो आपकी समिती आती जिसको बोला जाता है ICC और दूसरा होता है LCC एक क्या हो complaint committee नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर शब्द लिखावा internal और एक होता है local complaint committee local complaint committee ठीक है यहाँ पर जो है इसको form किया जाता है section 4 के प्रावधानों के तहत और दूसरी वाली को form किया जाएगा section 6 के प्रावधानों के तहत अब attention देखो अगर किसी organization के अंदर 10 या जादा करमचारी है तो उस organization में जरूरी है कि वहाँ पर एक internal complaint committee जो है उसका निर्मान किया जाएगा यह जरूरी है कि वहाँ पर क्या किया जाएगा एक internal complaint committee का निर्मान किया जाएगा जहाँ पर जो है specifically एक presiding officer होता है दो अन्य सदस्य होता है जो कहिंगी थोड़े से social अगरे से matter से deal करते हैं और एक और अन्य person होता है मतलब यहाँ पर जो है PO presiding officer plus two plus one यानि कि total कम से कम चार लोग बैठते हैं कम से कम कहा रहा हूँ मैं ठीक है कम से कम चार लोग बैठते है PO plus two plus one ठीक है कब होगा ऐसा जब 10 या 10 से ज़्यादा करमचारी वहाँ पर है तो mandatory नियम है यह वहाँ पर क्या होना चाहिए आंतरिक परिवाद समित्ती होनी चाहिए अचा presiding officer वहाँ की जो senior most कोई nominated महिला होगी उसको बनाया जाएगा और वहीं दूसरी तरफ अगर मान लीजे 10 से कम है या फिर मान लो जिस महिला के साथ में sexual harassment हुआ है वो एक domestic servant है अचा मज़ेदार बात यह है domestic servant को भी protection मिलता है इस कानून के अदर domestic servant को भी fully protection यहाँ पर दिया गया है बस इतना जूर ध्यान लटना कि यहाँ पर जो criteria आएगा वो थोड़ा सा अलग है section 6 के अंदर यहाँ पर इसके अंदर कितने सदस्य होंगे तो एक तो होता है इसके अंदर chair person एक तो क्या होगा इसके अंदर c c for अपने आप में हो जाएगा यह chair person एक तो होगा इसके अंदर चेर परसन, साथ ही साथ में दो अन्य सदस्य होंगे जो कहीं कि उसके NGO वगरा से बिलोग करता है एक सदस्य से और होगा SCST या फिर OBC या माइनोर्टी को नॉमिनेट करने वाला और एक होता है ex-officio यानि कि वह अधिकारी जिसके पास महिला और बाल विकास का जिम्मा होता है वो यहां कर ex-officio member होता है तो यहां पर कितने ओके total मिला कर देखा जाए तो एक chairman हो गया, दो अन्य सदस्य, एक और अन्य सदस्य और एक ex-officio total मिला कर कम से कम 5 सदस्य यहां पर होता है equal to 5 and here equal to 4 अच्छ, local complaint committee कौन बनाता है, जड़ा सुन लीजेगा एक और person को यहां पर मैं introduce कर रहा हूँ उसको कहा जाता है district officer attention रखना, अभी आपके बाकि सारे comments की reply में बादने दूँगा अभी पूरा attention agency act के बारे में समझो एक और person होता है जिसको कहा जाता है district officer इस district officer का संबंध directly इनसे तो होता ही होता है district officer और कोई नहीं है district officer होता है जिल्ला collector या district magistrate उसको उन्होंने इस कानून में नाम दे रखा है district officer या तो DM होगा district magistrate या फिर additional DM कौन जो अपर जिल्ला magistrate है उसको भी क्या किया जा सकता है collector वगरा उसको जो है district officer बनाया जाता है और district officer ही एक तरीके से local complaint committee को constitute करता है district officer जो है उसके तरह उसको किया जाता है अब इस कानून में अब देखो समझने के कोशिश करना अब इस कानून की खासित यह है कि आपको कहीं चीजों को आपस में link किये बिना आप इसको नहीं समझ पाओगे जैसे example के लिए district officer के बारे में बात करता है section 5 कौन बात करता है section 5 बात करता है लेकिन इसी district officer की duties क्या क्या होगी उसके बारे में जिक्र किया गया section 20 के अंदर तो यहाँ पर जब आप 5 पढ़ रहे हो आपको immediately क्या करना है 5 पढ़ते समें immediately 20 के पास जाकर भी अपना concept क्लियर करना होगा तो दो committee बनती है अब दोनो committee के according जो समझ दिर committee है वहाँ पर उस महिला के द्वारा क्या की जाती है शिकायत है जो की जाएगी complaint है जो की जाएगी यह बात अपने आप में एक तरीके से जरूरी aspect बन जाएगा जिसको जानना समझना जरूरी है अच्छा एक बात और ध्यान रगना complaint जो है वो तीन महिने में होनी चाहिए यह जो complaint है वो कितने महिने में होगी तीन महिने के अंदर जब भी उस महिला के साथ sexual harassment हुआ है इसको further तीन महिने के लिए और बढ़ाया जा सकता है अगर उस committee को ऐसा लगे कि जरूरी है तो प्लस तीन महिने और कर सकते हैं लेकिन after six month no chance चाह महिने बाद में अगर कोई महिला आके sexual harassment की शिकायत करती है तो इस act में इसका benefit नहीं मिलेगा यही reason है कि जो me too campaign चला था तो me too campaign के अंदर कभी भी किसी case को इसके तहत नहीं लिया गया क्योंकि पुराना मामला इतना पुराना आप complaint करोगे अब उसको consider नहीं किया जा सकता ठीक है अब यह diagram अब देखो यह पूरा जंगल बनने वाला है आपने नजर हटाई नहीं और यह जंगल आपको समझ में आएगा नहीं तो इस तरीके से LCC और ICC जो committee है वो बनती है अब ध्यान से सुनना section 5 को हमें क्या करना है section 20 के साथ में जाकर समझना है जहां पर district officer एक बाद आओ मेरे साथ section 5 पर ताकि कुछ एक section जो छोटे मोटे उनको हाता आओ यही पर हम encounter हों का करते हुए चले section का encounter को अपना passion जो है अपने आप आपके मनजिल की रूप में पहुंच जाएगा the appropriate government may notify a district magistrate और additional district magistrate या collector या dipty collector as the district officer for every district हर जिल्ले के लिए नाम से पता चला है district के लिए होगा कौन बनाएगा appropriate government जो है वो बनाएगा अब दो को एक और नया शब्द आ रहा है district officer को basically कौन अपोइंट कर रहा है तो यहाँ पर उसको अपोइंट करने का काम किया जा रहा है appropriate government के द्वारा appropriate government appropriate government कुछ नहीं है रही अगर मान लीजिए संस्ता ऐसी है जहाँ पर कैंद्री करन कैंद्र सरकार का शाशन है तो वो वह पर appropriate government होगी समुचित सरकार होगी central government और अधर्वाइस दूसरे मामलों के अंदर होगी राज्य सरकार, state government तो appropriate government का मतलब वो अच्छा, तीन special section जो है वो इस appropriate government के बारे में बात करते है देखो, अब कहने को तो इस कानून में 30 section है, कितने 3-0 लेकिन आपको जो समझना है न, आपको सिर्फ 15-16 section ही समझने है ठंग से, बाकिस सब जीजे तो समझ लेना कि आपने जो पावभाजी ली है, उसके उपर बटर का काम करेंगे, क्या करेंगे? पावभाजी के उपर बटर का काम करेंगे, में तो पावभाजी का, मतलब effort किया जाता है कि किसी तरीके से जो है इनके बीट में समझोता हो जाए, अच्छा एक बात हो, ये जो सदस्य है ना, इन सदस्यों को remove भी किया जा सकता है इन सदस्यों को क्या किया जा सकता है, remove है जो किया जा सकता है अब सुनना मज़दार बाद, दो section के बीच में interconnectivity जानना, अब अगर ICC का सदस्य है, इसको remove करना है, तो वहाँ पर आपके specifically section 4 का clause, subsection 5 दे रखा है, ठीक है, और अगर LCC, local complete committee के सदस्य को remove करना है, तो इसके सारे ground जो है, वो आपको कहा मिलेंगे, वो मिलेंगे section 7 के clause 3 के अं दोनों के same ground है उनको remove करने के, चलिए, अब सुनिए अगला हिस्सा, यहाँ तक मामला काम कर रहा है यह नहीं कर रहा है, CPU is working or not, फिर अपन क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ तक ठीक है, ओके, हाँ, आज तो पढ़ाओगे पाव भाजी सास्ति सरकल जाना पढ़ेग है, अब इससे आगे क्या होगा, अब सुनिएगा, अब आता है committee का रूल, committee सबसे पहले क्या करती है, conciliation गराती है, conciliation बोले तो settlement गराने की कोशिश करती है, तो जैसे ही मामला पहुचा किस के पास में, या तो ICC के पास में, या LCC के पास में, अच्छा यह तो clear है ना, कि ICC के पास कब जाएगा, और LCC के पास कब जाएगा, is that clear ना, ठीक है, अब एक नया point सुन लो, अगर शिकायत employer के पास, employer के against है, अगर complaint जो है, वो employer के against है, तो वहाँ पर internal complaint committee में मामला नहीं जाएगा, internal बोले तो department के अंदर ही ये committee बना रखी है, तो सीधी सी बात है, वो employer के खिलाब मामला है, तो complaint सिर्फ और सिर्फ Local Complaint Committee के पास में ही होगी, ठीक है, complaint सिर्फ और सिर्फ का होगी, Local Complaint Committee के पास में होने वाली है, अच्छा एक बात बताओ, एक जिल्ला ऐसा है, जिसमें 100 company आदियान से सुनना, एक district ऐसा है, जिसमें 100 company आए, और सारी company के अंदर जो employees है, वो 10 से कम है, below 10 है, क्या है, below 10 है वहाँ पर, ठीक है, या पर चलो उल्टा ले लता है, वहाँ पर जो है, 10 से ज़्यादा members है, यह एक जिल्ला है, यह सवाल आप से पूछ रहा हूँ, अच्छे से जवाब देना मुझे, यह एक district है, यहाँ पर total 10 company है, उन 10 company हो गंदर हर एक में 10 से ज़्यादा employees है, 10 से ज़्यादा employees है, तो वहाँ पर ICC mandatory होगी, internal complaint committee mandatory होगी, हाँ या ना, अब मेरा सवाल यह है, कि अगर इन 10 company के अंदर, अपने complaint committee बनी हुई है, क्या तो भी, even in that case also, क्या district minister को, district officer को, local complaint committee established करनी पड़ेगी, क्या, यह बताओ answer, क्या, ऐसे मामलों के अंदर भी उसको, जिल्ला अधिकारी को बनानी पड़ेगी, local complaint committee, है ना, answer yes or no, yes, exactly, उसको बनानी पड़ेगी, क्यों बनानी पड़ेगी, दो कारण है, दो logical कारण बता रहा हूँ उसको मैं, पहला तो बात यह, कि local complaint committee इसलिए भी जरूरी है, क्योंकि, अगर कोई भी मामला employer के against आया, कोई भी मामला न्यूकता के against आया, तो local committee के पास ही complain होगी, पहला point, दूसरा, domestic servant के मामलों के अंदर, domestic, जैसे maid रखते हैं वगरा, उसके मामलों के अंदर, उसके साथ कोई छेड़ा खानी क्या करते होती है, तो वो भी सी act के अंदर की जाए, है ना, पता चला की घर में दादा दादी, बापा, मम्मी, ताओ जी, ताई जी, चाचा, चाची वगरा रहे, 10-15 member थे, वहाँ पर एक made काम करने आई थी, तो हमने internal complaint committee बना दी, इसके अंदर माता जी को head बना दिया, चाचा जी को और ताओ जी को member बना दिया, इस के पास में नहीं जाएगी, is that clear, ओके, चले, तो यहाँ पर इसलिए, ऐसे मामलों के अंदर ये चीज होना जरूरी है, अब वापिस आ जाता है, देखो, अब हुआ ये, कि complaint पहुँचके, complaint के बाद क्या करेगा, जो ये ICC और LCC है, ये conciliation करवाते हैं, ये क्या कराते हैं, effort करते हैं कि दोनों में कैसे भी करके समझाता हो जाए, मतलब मामले को ये पर इस तरह से खतम किया जाए, लेकिन कभी भी monetary ground पर, सिर्फ monetary ground पर जो है conciliation नहीं हो सकता, इस बात को आपको अच्छे तरीके से क्या करना है, ध्यान में है, जो रखना है, monetary conciliation मतलब कि पैसा दे लो मामले को खतम कर दो, ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा जो है, कभी नहीं होने वाला, ये बात आपको अच्छे तरीके से mind में set है, जो रखनी है, अच्छा, इसमें एक बिंदू और, एक बिंदू आपको ये ध्यान में रखना है, कि जब इस तरह का scene create होता है, conciliation का जो परयास व अब्जर्व करते हुए चलना है, ठीक है, अच्छा, conciliation का मुद्दा, section 9 में complain होती है, कहां पर होती है, section 9 में complain हुई, ठीक है, उसके बाद section 10 के अंदर, conciliation का effort है, जो किया जाता है, 10 के अंदर, अब इसमें दो संभावना है, या तो मामला settled होगा, या तो मामला जो है, settled हो होगा, या फिन नहीं होगा, ठीक है, मान लेते हैं कि मामला settled हो गया, settled हो गया, तो यहाँ पर क्या करेगा, उस settlement को, वो जो committee है, वो record करेगी, और forward कर देगी किसको employer को भी, और district officer को भी, ठीक है, और उसकी copy जो है, agreed person को दे देंगे, और उसके बाद में कोई further inquiry नहीं होगी, यानि कि यहाँ पर जो है, इसको record कर दिया जाएगा, जो भी उन्होंने settlement लिया है, record and forward, इसको, किसको settlement को, ठीक है, जो भी settlement उनके बीच में हुआ, और उसके बाद में कोई further inquiry नहीं हो, मतलब मामला वहाँ पर एक तरीके से close हो गया, no further inquiry, लेकिन यहाँ पर एक बात है, settlement जि terms and condition ब्रूब आए, और बाद में जाकर वो organization उन terms and condition को follow नहीं करे, तो situation गंदर वापिस मामला आगे बढ़ सकता है, यानि कि यहाँ पर इसी नमाने सामने यह आएगा, if terms not followed, if अगर जो शर्ते हैं, उनकी पाला नहीं की गई, तो क्या होगा, if terms not comply, तो वहाँ पर क्या होगा उसके लिए आपको दो मिने टुकना है, फिर इसका answer में आपको बताने वाला हूँ कि फिर होगा क्या, अब पहले यहाँ पर आजाओ, अब क्या होगा, अगर settlement नहीं हुआ तो, settlement जब नहीं होता है, तो situation में करवाई जाती है, inquiry, ठीक है, वहाँ पर क्या होगा, settlement नहीं अच्छा, जाच जो है, वो complete हो जानी चाहिए, निब्बे दिनों के अंदर, लेकर नहीं बैठना है मामले को, ठीक है, तो जो inquiry है, वो 90 दिनों के अंदर क्या हो जानी चाहिए, complete है, जो हो जानी चाहिए, यह point ध्यान अगना, exam में पूछने लायक है, ठीक है, अच्छा, ज जब local complaint committee या इस्थानिय जो आपकी internal complaint committee जाच करती है, उस समय उसके पास वही power होगी जो की एक civil court की होती है, यानि की जाच करते समय उनके पास में जो power होगी, will be same as civil court, civil court की तरह ही उनके पास में power होती है, यह बिंदु ध्यान में रखना, देखो अभी थोड़ा-थोड़ा समझते जाओ, इस class के end में कोशिश करूँगा पूरा एक साथ recall करवाने की और इसमें section को भी अपने इस्थमाल करेंगे, section 9 के अंदर complaint हो गई, section 10 के अंदर settlement cancellation कराने का effort हो गया, जब effort काम नहीं किया, तो हमने section 11 के अंदर क्या की है, उसकी complaint है, inquiry है जो conduct करवाई है, अब दे कि inquiry जो है, वो माली जी किसी employee के खिलाप हो रही है, तो कैसे होगी, और domestic servant के खिलाप मामले में हो रही है, तो कैसे होगी, देखो, अगर जिस महिला के साथ में sexual harassment हुआ है, वो कोई employee है, या फिर दूसरा मामला, वो एक domestic servant है, वो क्या है, domestic servant है, logically कानून को अपन थोड़ा तो मामला दिमाग में ठीक बैठेगा, अगर employee है, तब तो फिर क्या होगा, जो भी inquiry होनी है, वो service rules के according होगी, वापिस सुन लो, वो उनके सम्मंदित जो भी service rules है, उसके according होगी, ठीक है, और अगर कोई service rules नहीं बना हुआ है, तो जो other appropriate तरीका, अब वो other appropriate तरीका क्या हो सक होता है, वो इस act में नहीं लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, as per inquiry कैसे होगी, इसका कोई specific तरीका नहीं दे रखा है, simply क्या mention कर रखा है, as per service rules, लेकिन अब जो बता रहा हूँ, वो बहुत अच्छे से सुनना, अगर मामला domestic servant का आता है, तो वो committee, domestic servant के साथ में अ बना है, तो वो साथ दिन के भीतर, police को complain करेगी, IPC के section 509 में, कहां करेगी फिर वहाँ पर, अगर उसको लगा कि विलकुल मामला बन रहा है, तो situation में उसके द्वारा complain की जाएगी, complain कहां पर होगी, complain to police, complain to police, within seven days, साथ दिन के भीतर की जाएगी, और कौन से section में की जाएगी, section 509, exam में पूछने वाली बात हैं, 509 of IPC, अब 354 और 509 इनका अपस में connection भी होता है, Indian Penal Code का, किसी मरिला को आप इस तरीके से, जैसे कोई verbally वगरा है, इस तरीके इसके dignity को hurt करते हो वगरा, तो फांचो 9 का मामला है, जो बन जाता है, तो 509 के जाएगी, मतलब inquiry कैसे होगी, नहीं दे रखा है, लेकिन inquiry करने का तरीका, अगर employee है, तो service rules के अनुसार, और अगर domestic servant है, तो साथ दिन में पुलिस को complain की जाएगी, 509 के तर, ठीक है, 509 के तर जो है, complain वगरा की जा सकेगी, अच्छे एक बात बताओ, suppose करो कि कुछ मामलों में non-compliance हो जाए, जैसे employer है, employer को मामला पता चलता है, वो आगे इसको following नहीं करता है तो, तो हम ये भी पढ़ेंगे कि employer के आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर अब inquiry स्टार्ट होगी, ओके, आगे बढ़ता है, तो ये section 11 का, यहाँ पर inquiry का मामला जो है, वो शुरू हो गया, अब inquiry के अंदर दो result आएंगे, ये ध्यान से समझना, ये जो बिंदू है, बहुत interesting है इसका, section 11 के तहत, inquiry के दो aspect यहाँ पर साबित है जो नहीं हो रहे है, ठीक है, दो बाते हमको यहाँ पर अच्छे से समझके चलना है, या तो जो allegation है, जो RO, allegation जो है, वो या तो proved हो रहा है, साबित हो रहा है, और या फिर जो है, वो साबित नहीं हो रहा है, देखो, ये सारी बात है न, आपके सामने exam के time में दि को करेंगे यहां यह कहा था ऐलिगेशन प्रूड हो जाये तो क्या होगा नौट प्रूड हो जाये तो क्या होगा वगरा चाहिए तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि एलिगेशन हालागी इस से पहले आप एक इंत्रीम एक्षन यानि कि अंत्रीम जो है एक्ट किये जा सकते हैं सेक्षन बारा के तहर्ट ट्वैल के तहर्ट और उसके अंदर तीन एक्षन आपके सामने आएंगे तीन action कौन कौन से या तो transfer कराया जा सकता है जिस वेक्ति के खिलाप आरोप लगे है या जिस वेक्ति ने complain की एग्रिट पर महिला या फिर वो जो respondent है उनका transfer कराया जा सकता है एग्रिट महिला को छुटियां दी जा सकती लीव पर बेज़ जा सकता है या कोई अदर चीज यानि कि तीन बाते हैं पहला T4 transfer कराया जा सकता है दूसरा उस महिला को paid leaves होगी वो लीव दी जा सकती है या फिर कोई अदर लीव जो उनको ठीक लगे ये तीन चीज़ें interim आदिश है आपसे exam में पूछा जा सकता है कि जब sexual arrangement की inquiry चल रही है तो कौन-कौन से ऐसे orders है जो committee पास कर सकती है तो तीन orders, transfer, leave, छुटियां और तीसरा other जो उनको ठीक लगे ये हो गया हमारे section 12 के संबंद है अब आगे बढ़ता है देखो, जब committee का inquiry complete हो जाता है inquiry जैसे complete हुई तो 10 दिन के भीतर, कितने दिन के भीतर? वो क्या करेंगे अपनी final बात, conclusion है जो बताएंगे, report बताएंगे अब यहाँ पर जो ये report बताई जाती है, उसके लिए apply होता है section 13 अब ध्यान से सुनना, गबर सिंग आ गया है section 13, section 13 के अंदर दो category बन रही है अगर मानली जो allocation लगाएंगे, वो साबित हो गए तब तो वहाँ पर apply हो जाएगा 13 का clause 3, subsection 3 और अगर वो साबित नहीं हुए, तो वहाँ पर आजाएगा 13 का subsection 2 अब आपको पता है, मैं इन दोनों subsection पर जोर इसलिए दे रहा हूँ कि आगे जाकर आप appeal के provision पढ़ने वाले हो, इसी के अंदर ठीक है, और appeal के provision के अंदर ये नहीं लिखावाए कौन-कौन से मामलों के appeal वहाँ सीदे section छोड़े गए, 13, 3 का clause 1, 13, 2, 13, 3 का clause 2 उस समय गड़बर ना हो, इसलिए आपको यहाँ पर मैं उन section को थोड़ा नाम दे दे के बता रहा हूँ ठीक है, तो section 13 के अंदर allocation जब साबित हो जाता है, तो 13, 3 के तहत, दो तरह के order पास किये जा सकते है 13, 3 के तहत, दो तरह के order पास किये जा सकते है ठीक है, 13, 3 के अंदर सबसे पहले order 1, clause 1, यहाँ पर क्या किया जाएगा, उसके किलाब service misconduct की कारवाई की जाएगी क्या कहेंगे इसको अपन service का misconduct करना, और फिर जो भी service rules क्या कहता है, उसके according proceeding कर लिया जाएगा service misconduct, और 13, 3 का दूसरा clause, दूसरा clause क्या कहता है, कि उसकी salary मैंसे कुछ amount को deduction करने का आदेश किया जाएगा यानि कि salary deduction का instruction, बोले तो salary deduction, मतलब उसके वेतन मैंसे कटोती है, जो करने का instruction दिया जाएगा, किसको to employer, उसके नियुकता को, और ऐसा क्यों होगा, ऐसा इसलिए होगा, क्योंकि उस महिला के लिए compensation निर्धारित किया जा सकता है, क्या किया जा सकता है, compensation और compensation का amount कहां से लिया जाएगा, उसकी salary से लिया जाएगा, अब मज़दार बात ये है, कि section 13 के तहट, जो compensation वाली बात है, वो compensation कितना होगा, कौन से factors के according compensation decide किया जाएगा, तो ध्यान से सुन लो, इसके अंदर 5 factors है, उनको ध्यान में रखते हुए, compensation decide किया जाएगा, और ये 5 factors जो है, कहीं और नहीं, section 15 में provide कर रखे है, हम लोग section 13 बढ़ रहे हैं, ठीक है, section 13 के बाद section 15 आ गया, section 14 कहा गया, अभी बताता हूं 14 कहा गया, जब allegation साबित नहीं हुए, जब आरोप साबित नहीं हुए, तो 2 situation बनेगी, या तो उसके अंदर वो evidence पेश नहीं कर पाई, और या फिर उसने जूटी शिकायत की, और महिलाओं केस में जूटी शिकायत के मामला भी बहुत होता है, है ना, आज का समय जो है, वो इतना भी सीधा नहीं है, कि सारी मामले सच बने हो, तो यहाँ पर अगर पर section 14 apply हो जाएगा, और section 14 इस बात को check करेगा, कि कहीं उस case में false complaint तो नहीं है, false complaint नहीं है, अच्छा section 14 हर एक case में आएगा ही आएगा, ऐसा जरूरी नहीं है, जहाँ पर doubtful होता है, जहाँ पर लगता है, वहाँ पर false complaint की checking की जाती है, ठिक, अब मेरे साथ-साथ फटा पर एक बाद थोड़ा सा recall करो, देखो क्या हुआ, section 9 के अंदर, अब देखो मैं जो बात बता रहा हूँ ना, आपको साथ-साथ थोड़ी बोल ली भी है, अपने मन में बोलना, okay, section 9 के अंदर complaint हुई, section 9 के अंदर क्या हुआ, उस मामले का जो है, प्रॉपर तरीके से, जो भी ह हुआ तो ठीक, नहीं हुआ, तो section 11 की inquiry स्टार्ट हो जाएगी, section 11 की inquiry जब चल रही है, तो section 12 के तहत, वो committee कुछ interim आदेश दे सकती है, section 12 के तहत, और finally section 13 में अपना conclusion देगी, कि वो allegation पूड हुए या नहीं हुए, अगर पूड हुए, तो section 13 का clause 3 जो है, वो दो बाते बता है, service misconduct का आदेश हो सकता है, या फिर उस case के अंदर क्या होगा, salary deduction किया जाएगा, compensation के लिए, compensation कितना होगा, वो section 15 decide करेगा, ठीक है, उसके बाद में, अगर not proved है, allegation आरोप साबित नहीं हुए, तो section 14 के तहत, कोई action नहीं लिया जाएगा, और वहाँ पर ये भी है, कि जो false complaint है, फिर उसकी inquiry वाला मामला बैठ सकता है, section 14 के तहत, ये वाली चीज वहाँ पर हो जाएगी, ठीक है, और फिर false complaint का जो normal procedure रहेगा, उसको follow along किया जा सकता है, ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक मामला clear, yes or no, यहाँ तक situation ठीक है, हाँ या नहीं, मतलब हमें क्या करना है, सिदे वे में समझना है, अचा एक बात बताओ, ये जो section 14 है ये अकसर होता है, एक बात आपको मैं practically बताओ, कई बार ऐसा देखा गया है, कि ऐसा कहां भी जाता है, कुछ हद तक, certain extent तक ये बात थोड़ा fact भी लगता है, कि मैलाय जो हो short temper जल्दी हो बहुत जरूरी है ना, तो अभी आपके माइंड को थोड़ा सा refresh कर लगते है, तो कई बार ऐसा होता है, कि नारी शक्ति जो प्रवल हो जाती है, डू यू रिमेंबर पारवती जी ने सिव जी के खिलाब यूद श्टार्ट कर दिया था, शायद आपको ध्यान हो के नहीं हो तो पारती जी का एक लड़ाकू वाला रूप भी था, लड़ाकू बोलो तो एक एंग्री वूमन वाला रूप भी था, कालिमाता तो नहीं कहेंगे, कोई अलग नाम है उसका, तो शीव जी के खिलाब यूद श्टार्ट कर दिया, तो जब नारी शक्ति जो है ना, जब ना उनको लगता है कि यह उस बंदे को मेरे को निकलवाना है, वो बंदा जो है मतलब मेरे प्रोग्रेस में बीच में आ रहा है, तो अब उसका हत्यार यह होता है कि वो उसको कैसे फसाने की कोशिश करती है, जैसे कोई भी, कही बार वो जुटी कम्प्लेंड पर भी आ जाती है, नारी अगर ठान ले तो लंका का विदवन्श होने से कोई नहीं रोक सकता। लंका बोले तो उस वेक्ति का करियर। कई ऐसे मामले भी हुए, एक वो मामला आप लोगों को याद हो तो ट्रैफिक रेड लाइट का एक मामला था, जहां पर एक वेक्ति जो है, मैं नाम रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, वो ट्रैफिक सिग्नल पर आके लेफ्ट साइड में मूरना चाता था, अच्छाना कि एक महिला जबरदस्ती आगे से आगे दोरती हुए आ जाती है, उसको रुकने का इशारा करती है, फिर भी वो वेक्ति लेफ्ट साइड में टर्न ले रहा था, तो वो महिला रुक दिया कि ठी रुक, मैं तरको अभी दिखाती हूँ, इस तरह से मूबाइल से उसका फोटू खिषती है, वो वेक्ति मना कर रहा हुता है, वो महिला घर जाती है, उस फोटू को फेस्वुक पोस्ट पे डाल देती है, कि I am a victim of Eve teasing, और फिर फेस्वुक पर मीडिया को दियो, बहादूर मैला, दबंग मैला, ऐसे बंदमासों चिचोरों से लडने वाली मैला, और पता है, उस केस में क्या हुआ, उस केस के अंदर लास्ट में जाके वो बंदा एक्विट होगी, उस पता चला, वहाँ पर एक इस लड़के ने वहाँ पर कुछ नहीं किया, अब हुआ पता है कि 5-6 साल तक उस लड़की को तो फॉरन पढ़ाई के लिए बेज दिया, उसके पिता ने, फॉरन पढ़ाई करने के लिए वो चली की, आराम से पढ़ रही है, जब भी ट्रायल की हीरिंग होती, कभी आती, क इस लिए सेक्शन 14 का होना अपनी जगा पर ज़रूरी है, इसलिए लाइफ के अंदर एक डिस्टेंस को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है, आप सपेद कमीच पहन कर बैठे हो, ये मान की चलो, ठीक है, इसलिए हर चीज समविदन शीलता के साथ, सेंसिटिवटी के साथ आगी बढ़नी चाहिए, ओके, चलिए, तो ये डैली वैली का कोई घटना था, बात पे बात आई तो जिक्र विकर कर दिया, वापिस आ जाओ, कोई ओपिनियन फ्रेम मत करना, मैं सिप इतना कहना चाहरा हूँ, कि दोनों बाते होती, हर जगह पर होता है, आज हम कहीं जगह बहुत वर्काउट करती है, खैर, अब आजाओ, ये यूटूब पे आप सर्च कर लें, नॉर्मल बात बताईए मैंने आपको, अब देखो, अब बढ़ते हैं आगे, अब थोड़े से फ्रेश हो चुके हो, कोई बीच में कोई मसाला मिल जाए ना, पढ़ते पढ़ते वो आदा घंडा जब सर्च सुना रहे थे, पक जाते थे, अब सर को कहा तो नहीं सकते हैं, सर वी आर पकिंग, बोले तो वी आर कुकिंग हो, तुम कहा नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी, जब बीच में कोई दूसरी बात करने लग जाते हैं, फिर तोड़ा से रिफ्रेश्म पील कहा पर होगी, तो नॉर्मल जिस कोर्ट में अपील होती है, उस कोर्ट में क्या हो जाएगी, अपील जो है, हो जाती है, अब देखो मैं आपको सक्षिन अठारा पड़ाता हूं, अगर मैंने आपको ये डाइगराम याइगराम बनाने से पहले सक्षिन 18 का स्टेडि कर होता ना तो by God आप internally कहते तो नहीं लेकिन एक बड़ा सा पत्थर जो है मेरे उपर मेरे इस्ट्रेच उपर जरूर मार देते हैं अलागे इस तरह से नाराज की जाहिर करते लेकिन अब हम जो section 18 पढ़ेंगे ना तो अब मुझे बता ना कि 18 के पढ़ने के बाद में आपको कही मांसिक डिलेमा तो नहीं फील हो रहा है अब देखो 18 में क्या लिखा हुआ है section 18 any person agreed from the recommendation made under subsection 2 of section 13 कहा है हमारा subsection 2 तो देखो यहाँ पर हम लोगों ने जो बात कीती subsection 2 यानि कि यह वाला point यह आगया हमारा subsection 2 जब कोई भी no action वाली बात आती है या फिर all under clause 1 clause 2 of subsection 3 of section 13 तो यह रा clause 1 यह रा clause 2 subsection 3 किसका section 13 का यानि कि यह वाली situation एक काम करता है इसको मैं थोड़ा circle में डाल देता हूँ यानि कि यह वाला point जो है वो उसके बारे में बात यहाँ पर हो रही है यह वाला point उसके बाद में यह वाला point no action वाला point then after और subsection 2 of section 14 यह जो बात है वो कहाँ पर आ रही है section 14 के अंदर तीसरा point चौथा और section 17 अब 17 क्या है इसको समढ़ने की कोशिश करना देखो 17 को जानने के लिए आपको section 16 बढ़ना पड़ेगा पहले तो exam के अंदर आपका अगर यह सवाल आए देखो यह mains का सवाल है mains की तियारी pre के साथ होती है यह बार-बार कहता नहीं हूँ इसको field करना की what orders what orders under act 2013 कौन-कौन से ऐसे आदेश है 2013 के अंदर against which जिनके खिलाफ appeal can be filed जिनके against में क्या हो सकता है appeal can be filed ठीक है तो यहाँ पर हमारे सामने कहीं सारे आदेश जो है वो आएंगे जैसे example के लिए सबसे पहले 13 का subsection 2 appeal हो रहा है 13 3 का clause 1 और clause 2 इनके खिलाब appeal हो रही है उसके बाद section 14 का मामला 2 यहाँ पर appeal हो रही है और लिखा हुआ है section 17 अब इस point को मैं समढ़ना यह 3 point तो मैं समढ़ना आगे section 17 section 17 को पढ़ने से पहले आपको जाना पढ़ेगा section 16 के पास में लेकिन section 16 को पढ़ाने से पहले आपको एक और जगा पर जाना होगा याद करो वो दिन, नहीं वो दिन नहीं, वो मिनट, आज की क्लास कही जब मैंने आपको बताया था कि यह जो internal complaint committee बनती है ध्यान से सुनना नई सुना, कम सुना, गलत सुना, मामला गरबड हो जाएगा internal complaint committee और local complaint committee के जो members होते हैं इनको remove किया जा सकता है मैं आपको डाइग्राम दिखाता हूँ जहाँ पर मैंने आपसे यह वाली चर्चा जो है वो की ती, yes, this one यहाँ पर देखो, नीचे आजओ, आखो को यहाँ पर लेकर आओ, अपनी eyeball को बोलो, यहाँ fix हो जाए तो यह जो ICC की जो members थे और यह जो LCC की members थे उनको हटाया जा सकता है section 4 का subsection 5, देखो 4 के अंदर यह ICC गटित होती है, constitute होती है और 6 के अंदर यह वाली गटित होती है तो यहाँ पर इस point के अंदर, इसके अंदर, same वाला provision एपलाई होता है, remove करने का अब removal के अलग-अलग ground है, remove के, जरा एक बार section 4 के subsection 5 पर आओ तो section 4 पर आजाओ, section 4 में internal complaint committee गटित होती है देखो अपने मस्तिक्स को यह बोलो, कि यार मिरे को funda समन में आगिया इस act का इसलिए अगर sir, by chance मिरे को direct section read करवा रहे हैं, तो मैं यह नहीं सोचूंगा कि sir, ऐसा क्यों करवा रहे हैं, यह शपत अपने आप से ले लो और अब जो मैं कह रहा हूँ, उसको follow करने की कोशिश करना क्या है कि दिमाग में से थोड़ी सी बदमाशी बाहाँ निकाल देना तो फिर अंदर बैढ़ता है, sincere student और sincere student को पढ़ाने बहुत मजाता है कोई complain नहीं करता है, फटा फट से चीटों को समझता है इधर उदर divert नहीं होता, खेर, कल्यूक का उसके उपर प्रभाव नहीं पढ़ता कहां पढ़ते हम, हाँ, section 4 के subsection 5 पर आजाओ देखो क्या लिखा हुआ है, where the president, presiding officer एक काम करते है, section 4 का पूरा ही postpartum कर देते है क्या सोचते हो, कैसा idea है बोलो हाँ, मस्त idea है, लोग अभी hand to hand ही कर देते है कहां डालें, इसका एक free page, ही ही पर डाल देते है चलो, ये हमारा section 4 देखो, घवराणा नहीं है ने जी, छोटा सा act है बहुत प्यारा act है ये, आसान इसे चुप-चुप के सारी बातों को बताता है ओके, देखो, क्या लिखा हूँ यहाँ पर, सबसे पहले clause कितने है इसके अंदर, 1, 2, 3, 4, 5, total 5 clause है, चलो तो 5 मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, branches, 1, 2, 3, 4, 5 आनंद लेना, टेंशन में मत आना, ठीक है 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, और ये मेरा clause 5 हो गया clause 1 में क्या लिखा हुआ है, जहाँ पर, every employer of a workplace, share by an order in writing वो क्या करेगा, ICC को गटित है, जो करेगा यानि कि, subsection 1 ने यहाँ पर हमसे बात कही, कि जो employer है, जो, मैं employer के लिए यहाँ पर, पूरा ही लिख लेता हूँ, चलो EMPR, employer क्या करेगा, ICC को गटित करेगा, number 1, provided, जहाँ पर office, या administrative office of workplace है, अलग-अलग जगाओं पर है तो वहाँ पर internal committee कहाँ पर गटित होगी, administrative unit की जगाँ पर गटित होगी, यासे एक company के लग-अलग branches है, तो उसका administrative office कहाँ है, वहाँ पर आप ICC को गटित करोगे दूसरा, subsection, internal committee cell consists of the following, internal committee के अंदर member कौन-कौन होगी, इसका constitution क्या-क्या होगा, वह हमें find out करना है, internal complaint committee का constitution, तो इसके अंदर सबसे पहले, एक तो आता है, presiding officer number 1, जो की क्या हो, कौन होगी, एक ऐसी महिला जो senior level की है, उसी organization के अंदर, अगर माल लो administrative unit के अंदर कोई महिला नहीं है senior level की, तो branch level पर जो senior level की महिला है, उसको बनाएंगे हो, okay, तो presiding officer clause B पर आ जाओ, not less than two members from among the social work or legal knowledge, यानि की, दो सदस्य कहां से, या तो social work करने वाले लोग, या फिर legal knowledge रखने वाले लोग, दो सदस्य यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है, उसके बाद C में, one member among non-government organization या ऐसी association, जो sexual harassment के cases से deal करती है, ठीक है, यानि की, एक सदस्य जो है, वो कहां से आयेगा, या तो NGO से, या ऐसी association से, जो इस तरह के मामले को deal है, जो करती है, इस तरह के मामलों के अंदर, proceed करती है, तो 3 यहाँ पर, तो criteria क्या बन गया, अगर आप देखोगे, तो president, दो अन् है, यानि की 1 प्लस 2 प्लस 1, यह इसका constitution यहाँ पर हो गया, तीसरा क्या है, कोई भी member जो है, वो 3 साल, उसका tenure कितना रहेगा, तो उसका tenure रहेगा 3 साल तक, 3 साल तक वो क्या कर सकता है, काम वहाँ पर करेगा, चौता क्या point लिखा हुआ है, member appointed from amongst the NGO, या association, shall be paid such fee, तो यह जो कि उसको, उसको क्या payment किया जाएगा, उसको, उसके अनुसार paid किया जाएगा, यह बात subsection 4 कहता है, कुछ confusion है नहीं, अब आजाओ subsection 5 पर, अब थोड़ा सा क्या, अब इसको समझेंगे न, अच्छे से sound में आ जाएगा, है ना, नहीं तो complain कर देते मेरी, कि सर, यह कुछ तर इनको हटाया जा सकता है, हटाने के कौन-कौन से ground जरा उस पर नजर लगाना गौर फरमाईएगा, पहला क्या point दे रखा है, कि अगर वो section 16 को contraven करे, यह section 16 कहां आया था, अभी हम लोगों ने appeal का point पढ़ा था, appeal के अंदर जो चौता point था section 17, और मैंने कहा था section 17 के अंदर जो penalty लगती है, वो penalty होती है section 16 की non-compliant है, तो वहाँ पर भी उसका link था, section 17 का 16 के साथ वहाँ पर भी link था, और एक link यहाँ पर भी हो रहा है, ठिक, तो इसके पास 4 ground है जिसके हिसाब से उसको हटाया जा सकता है, 4 ground, कौन-कौन से होंगे, देखो, पहला ground है, clause A जो है, वो है कि उसने अगर section 16 की non-compliant कर दी तो, 16 को अगर उसने follow नहीं किया है, तो वहाँ पर, दूसरा क्या ground है, अभी 16 पर बात करता है, दूसरा क्या ground है, बी के अंदर, अगर उसको convict कर दिया गया तो, किसी भी आरोब के अंदर, वहाँ पर court ने उसको दोशिद्धी साबित किया है तीसरा, अगर किसी disability proceeding के अंदर, उसको guilty ठहराया जाता है, किसी भी disability proceeding के अंदर, उसको guilty ठहराया जाता है, यानि कि वहाँ पर दोशी बनाया जाता है, या फिर उसने अपनी position का misuse किया है, अपना जो उसका ओदा है ना, उसका उसने क्या क्या एक तरीके से abuse कर दिया, तो इ ये ground अब हम पढ़ तो रहा है किसका section 4 बोले तो internal complaint committee का लेकिन LCC के member LCC के members पर भी यही ground apply होते हैं पर भी same ground apply होंगे उनको remove करने के लिए भी कोई अलग से याद नहीं करना है अगर आप section 7 के clause 3 को पढ़ोगे तो ये बाते मिलने वाली है हमें जिस से मतलब है हमें जिस से लेना और देना है वो है हमारा section 16 अब देखो section 16 का जिक्र अब समझने के कोशिश करना ये मेरे पास section 16 है अब इसको पढ़ना बहुत जरूरी हो गया है ठीक है बहुत जरूरी हो गया है क्यूं section 16 नहीं पढ़ूंगा तो मेरे को ये वाला provision section 4 clause 5 sub clause A समझ में नहीं आएगा यानि कि section 4 clause 5 और उसका sub clause A ये मुझे समझ में नहीं आएगा और 7-7 में मुझे समझ में नहीं आएगा section 17 क्या नहीं आएगा section 17 समझ में नहीं आएगा और अगर मुझे 17 समझ में नहीं आया तो मुझे 18 का कुछ हिस्सा समझ में नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा क्योंकि 18 में अपील करने का एक ground section 17 दे रखा है और 17 का ground section 16 है अब इतनी सारी चीजे मैं आपको क्यों बता रहा हूँ क्योंकि ये सारे section 16 के कुम्ब के मिले में बिच्डे हुए भाई बैन है क्या है ये section 16 के इदर उदर बिच्डे वाले भाई बैन है इसलिए इन सबको एक साथ इखटा करके समझना पड़ेगा इस इस लिंकिंग ऑप section 16 हमने basically पता है क्या क्या है हमने section 16 का conceptual linking कर दिया है ठीक अब आपका मन पता है सोच रहा है कि सर इतना हाहाकार हो चुगा है section 16 का अब तो section 16 पढ़ा दो और ये तय है कि अब हम section 16 नहीं बूलेंगे और यही तो मैं चाता था यही तो मेरी रणिती थी अब मैं पढ़ूंगा section 16 अब मजा आएगा मुझे section 16 को पढ़ने का क्योंकि इतनी सारी हाई डिमांडिंग हमने क्या कर दिया है section 16 को हाई डिमांडिंग के अंदर लेके चले गए एक थोटी सी चीछ बताता है उसके बात आगे बढ़ेंगे अपन एक ओ अजे देवगन का और कंग्ना रानावत का एक मूवी आया था once upon a time in मुंबई हाँ यही नाम था ना बिलकुल उसमें पता है जब अजे देवगन impress करने जाता है उस कंग्ना रानावत को तब वो उसके घर के बाहर कोई सबजी वाला या fruit वाला खड़ा होता है तब वो उससे क्या लेता है सेव ले रहा था क्या ले रहा था कोई fruit ले रहा था तो उस fruit की कीमत कितनी है 25 रुपे तो वो कहता है सपोज करो कि तेरे पास में एक यही fruit बचाए अब इसकी कितनी कीमत होगी वो कहता है 100 रुपे सपोज कर पूरे मार्केट के अंदर यह आकरी fruit बचाए अब इसकी कीमत कितनी होगी वो कहता हजार रुपे तो यह ले हजार रुपे पकड़ मतलब फिर वो जाके अंदर कहता है कि महंगा वाला सस्ता था तो सस्ते को महंगा बढ़ा के लाया हो अब वहाँ से अरे तर्भूजा नहीं तै किसने का तर्भूजा क्या अंद तो कोई तर्भूजा देगा क्या समझी नहीं देओ यह कोई चो क्या नाम थी उसकी अमिता पचन वाली मूवी थी जहांपर हेमा मालनी के लिए तर्भूज लेकर जाता है, वो तर्भूज उसके सिर पर फोड़ देती है, यह आज का चमाना है, खेर, कहां था मैं भूला दिया, हाँ, तो मैं यह कहना चाह रहा था, कि यहां पर इस situation के अंदर क्या होगा, हम भी इस movie से, इस कहानी से कुछ सीख सकते हैं, अगर कोई section को होगी, आप देखो section 16 आपको smile करता हो, दिख रहा होगा, smile आपको दिखे की नहीं, feel करना, यह हसरा है कि देखो मेरी कितनी एहमियत हो रही यहां पर, अब आजाए ज़रा section 16 पर, अब पढ़ते हैं section 16 का कारणावा, देखो क्या लिखा हुआ है, prohibition of publication or making known contents of complaint or inquiry proceeding, इसमें क्य नहीं करना है, इसके ingredient को कहीं पर भी publish, publish नहीं करना है, the contents of the complaint made under section 9, identity and address of the agreed woman, respondent and witnesses, any information relating to the conciliation or inquiry proceeding, recommendation of internal committee or local committee as the case में भी और action क्या लिया गया है, by the employer or the district officer under this provision shall not be published or communicated or made known to the public, press, media in any manner, हलाकि इस provision का side effect भी है, आप लोगों ने CRPC में यह तो कहीं बार बढ़ा है कि victim की identity नहीं जानी चाहिए बाहर, लेकिन आप देखो इसके अंदर तो employer की identity नहीं जानी चाहिए, respondent की identity नहीं जानी चाहिए, victim की identity नहीं जानी चाहिए, क्या action लिया, क्या recommendation दिया, क या complaint का contents था, कुछ भी बाहर नहीं जाना जी, सब पर restriction लगा हुआ है, लेकिन proviso, वो कहता है, that information may be disseminated, disseminated का मतलब उसको वित्रित करना फैलाना, regarding the justice secure to any victim of sexual harassment, under this act, without disclosing the name, address, identity, or particular lead to identification of agreed woman and witness, तो गवाओ को और जो पिरित महिला है, उसके identity जाहिर नहीं हो, तो आप क्या कर सकते हो, जो justice, जो न्याय उसको मिला है, उसके बारे में publicity कर सकते हो, in short, section 16 prohibit the publicity, या the publication of such things, तो section 16 क्या है, section 16 basically, कहीं सारी चीजों का, ध्यान से सुनना, पहली बात उस महिला का, जिसके साथ मे गलत हुआ है, उसके बारे में, साथ ही साथ में, वो respondent जिसने गलत किया है, ठीक है, तीसरा वो witness, एक्सेक्टरा, चौथा वो complain, ठीक है, पाचवा वो recommendation, जो उस complaint committee ने कहीं कहीं दी है, उसके बाद में, जो action लिया गया है, employee के द्वारे एक्सेक्टरा, इनको publish नहीं करना, यह restriction वो लगाता है, section 16 जो है, वो इस बारे में क्या करता है, restriction prevail करवाता है, ठीक है, और इसका exception क्या है, कि जो final decision है, जो इसका proviso कहता है, जो final decision है, वो आप out कर सकते हो, लेकिन उसके अंदर भी आपको ध्यान रखना है, कि आप मैला की identity वगरा बाहर नहीं लाओगे, मैला आप ऐसा नहीं करोगे, तो फिर बेरेक में section 17 आ जाएगा, और section 17, 16 के लिए खत्रा उत्पन करता है, where any person, section 70 की language पढ़ आँ, penalty for publication on making known the content of complaint, और अगर आपने ऐसा कर दिया, तो service rules के according आपके उपर penalty लगाई जा सकती है, ठीक है, तो यहाँ पर section 17 क्या है, service rules के according penalty, penalty लगाई जा सकती है, ठीक है, और यह जो penalty का order होगा, उसकी आप appeal है, जो कर सकते हो, अब यह बात यहाँ पर हमारे पास में section 18 के form के अंदर आ जाएगी, कहा गया section 18 जहाँ पर हमने कुछ ground लिखे थे, हाँ, yes, यह सवाल था, किन किन आदेशों के खिलाब appeal की जा सकती है, तो यह section 17, अब section 17 समझ में नहीं आया है, तो बताओ, ठीक है, अब जितने भी point पड़े है, उनको फटा फटा पटा अपन recall करता है, देखो, complaint से शुरू करता है, section 9 के अंदर उस महिला ने committee के सामने complaint की, okay, section 10 के अंदर वो committee conciliation settlement करवाएगी, settlement नहीं हुआ, section 11 के अंदर क्या मामला इंक्वाइरी हो, conduct होगी, उसके बाद में जब तक inquiry चलती है, तो pending inquiry कुछ order हो सकते है, section 12 के तहत, section 12 में, वहाँ पर कुछ order वगर रखे जा सकते हैं, और फिर उसके according section 13 के अंदर final conclusion निकलेगा, या तो guilty या not guilty, यानि कि जो allegation ने वो approved हुए या नहीं हुए, अगर साबित हो आदेश दिया जाएगा, और अगर वो साबित नहीं होते हैं, तो उस case में क्या होगा, वहाँ पर कोई action नहीं लिया जाएगा, लेकिन साथ-साथ में ये भी लिखा हुआ है, कि false अगर complain आती है, तो section 16 के तत्मामला deal किया जाएगा, ओके, और compensation कितना तेय करना है, section 15 बताए order और section 17 के order के खिलाब आप अपील कर सकते हो, जो भी सम्मधित ordinary court है वहाँ पर, that's all, yes or no, यहाँ तक मामला clear है, यह जो matter हमने अभी तक समझा है, यहाँ तक matter जो है, आपके mind में चपा या नहीं चपा, एक्चुल में main picture इतनी सी है, इस कानून का main जो funda है न, वो बिलकुल इतना साही है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक पानी का break ले लेता हूँ, yes, ओके, गाड़ी में fuel बरवा दिया है, अब यह अपन कुछ kilometers all चलेंगे, यहाँ तक तो scene clear हो गया, अब बहुत ही गिने चुने section मचे है, और वो बहुत इतनी आसान सी बात करता है, कि बस अब क्या मैं आपको, लिए फिर भी बता देता हूँ, वरना को अगे बताया रही है, चलिए, देखो, अब धीरे-धीर आगे बढ़ता है, सबसे पहले अपन यहाँ पर बात कर लेते हैं, दो-तीन सक्सित की, जैसे कि सबसे पहले मैं यहाँ पर, अच्छा एक चीज तो भूल गया है यह उसका previous database है, जिसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, ओके, पढ़ने के बाद इसको मत भूलना, यह अपनी linking 10 family का code है, इसके दो फायदे होंगे, एक तो जब आप इससे login करोगे, तो मेरे संबंदित सारी classes फटाक से आपके mobile तक पहुँच जाएगी, दूसरा फायदा, जो monetary terms के अंदर है, 10% का बैठे बैठे discount मिल जाएगा, अगर इसको इसको इस्तमाल किया जाता है, तो linking 10, linking law में linking 10 को याद रखना जरूरी रहेगा, test series, जो है mock test का फायदा ले सकते हो, अनकेडमी का ही एक और judicial segment है, judiciary 360, वहाँ पर ही सारे test वेस्ट हो रहा है, अच्छे से attend क पायदा क्या होता है, इस तरीके से कही सारे बैठे, जैसे वन येर का ये बैठे जो अभी हाली में स्टार्ट हुआ है, इसके अलावा और भी कही सारे renowned faculties हैं, उनकी classes चल रही है, तो एक single payment में आपको सारा समरज्य सौंप दिया जाएगा, जुडिशी की classes का, अच्छे से अच्छा लगे उसको attend करो, नहीं तो कोई बात नहीं, नमस्कार करके आगे बढ़ो, this is the payment schedule, आप चाहो तो EMI का इस्तेमाल कर सकतो, payment करने के लिए, और मैं तो यतना जरूर कहना चाहूंगा, कि self study अपनी जगापे करो, कोई दिक्कत नहीं है, उसका मुकाबला कोई नहीं क थोड़ा कानून को सीखना चाहिए, तो अगर ये EMI का option महिने में डेट दो हो जारे, manage करके हम अपनी पढ़ाई को continue रख सके हैं, तो थोड़ा risk लाइफ में लेना जरूरी होता है, तके, वापिस again, same बात, linking 10 का आपको benefit यहाँ पर मिलेगा, आप इसके अंदर कहीं सारी ची तो एक field जग जाता है, उसमें क्या जग जाता है, एक field जो है, वो जग जाता है, ठीक है, now, तो ये weekly test वाला benefit आपको मिलने वाला, study planner वगरा, वो सारी चीज़े तो इपर होगी, then after, ये सारे polls facility मिलेगी, never miss, अभी जैसे मैं आप सो सवाल पूछता हूँ, इसका answer क्या होगा, वहाँ पर आपके पास चार option हैंगे, आपको फटा पर poll क्लिक करना मतला, within second जो है, आप इन चीज़ों को अच्छे से observe कर पाओगे, ठीक है, तो get notified वगरा, और साथी साथ में इतना ही आप लोगों से कहूंगा, stay tuned with this YouTube channel, अगर आपने भी इस channel को subscribe नहीं कर रखा है, तो don't mind, वड़ खुद का नुकसान गराओगे, इसलिए गराओगे, कि कुछ चीज़े वाकई में, एज़े इस्टुडेंट सोचा जाए तो बहुत फाइदे की होती, जैसे कि आज का lecture है, exam one two view से cover करेंगे, that's all, और जो अपने linking laws के channels है, वहाँ से भी आप connect हो सकते हैं, और ये प्र पॉइंट आप देखो, अब आपको मैं कुछ बाते बताना चाहता हूँ, जो इसलिए भी जरूरी है, क्योंकि अब remaining segment बचा है, आप समझ लेना कि आपने exam के अंदर main answer seat भर दी है, अब extra marks लाने के लिए, हम supplementary answer seat जो है, वो भरेंगे, क्या करेंगे, supplementary answer seat जो है, उसको भरन का का काम करेंगे, ठीक है, सब मेरा comment कहीं नहीं पढ़ रहे हो, अरे डॉली जी आप comment कर क्या रहे हो, वो तो बताओ, या फिर ये काम करना, इस session खतम हो जाए, उसके बाद में आज 5-10 मिंट extra निकाल लेंगे अपन, इस पर गपशप करेंगे, comments पर गपशप बोले तो काम क करेंगे, तो यहाँ पर आ जाते हैं अपन, देखो, अब मैं इस act के अंदर आने वाली कुछ character के बारे में आपको introduce करता हूँ, ठीक है, कुछ character जो है, उनके बारे में आपन बातचीत करता है, और उस point of view से समझने की कोशिश करता है, सबसे पहला character जो है, वो आपको ध्यान करते हैं, ठीक है, now, next point पे आजाते हैं, पहला जो बिंदु यहाँ पर, वो क्या होगा, इस situation के अंदर, वो situation नहीं आपर, employer की, क्या है, employer वाला situation है, जो हो जाएगा, नियुकता के समन्न, दूसरा जो आपके सामने बंदा आएगा, वो आएगा district officer, district officer, आला कि हमने भी officer कौन होगा, जिल्ला, collector, वगरा, district officer बनाय जाता है, और इसकी duties क्या होगी, वो section 20 के अंदर बात करती है, देखिया, और तीसरा जो segment है, वो है, appropriate government, आप देखो, इन तीन character को आपने observe कर ले न, appropriate government, तो मान के चलो, आपका काम काफी हद तक आसान है, जो हो जाएगा, कैसे, employer जो चीज की employer मान लीजे, कोई भी एक तरीके से, उसका जो role था, वो play नहीं किया है, तो situation में क्या होगा, उस situation में कुछ duties बगरा जो है, उसके उपर liability की रूप में appear हो सकती है, अब जब आप employer का provision section 26 के साथ connect करोगे, किसके साथ में, section 26 के साथ में, अब यहाँ पर आ जाते ह section 2626, आईए जरा पढ़ते हैं इसको, इसमें क्या लिखा हुआ है, कि जो employer है, अगर उसने अपनी duty fulfill नहीं की, section 26 की language देखना, where the employer failed to, अगर उसने ICC, क्योंकि ICC को constitute करना उसकी जिम्मेदारी थी, तो यहाँ पर employer का connection section 4, 1 के साथ directly जुड जाता है, या फिर उसने action नहीं लि अब 22 में क्या था, कि employer को annual reporting करनी थी, employer को annual reporting करनी थी, वो उसने अगर नहीं की, तो या फिर controversy या attempt to controversy या abatment करता है, इस act के किसी प्रावधानों का, तीन तरह की अगर उसने गलतियां की हैं, तो employer ने अगर तीन तरह की गलतियां की, अच्छा एक बात और, यह मैं हो सकता है डाइग्राम थोड़ा सा roughly बना रहा हूं, लेकिन आप जब डाइग्राम बनाओना, एकदम systematic जमा जमा के बढ़िया से highlight करते हुए बनाना, ठीक हैं, अच्छी painting, winding का इस्तमाल करते हुए बनाना, और फिर उसको bear it के अंदर, चिपका देना, अब यहाँ पर क्या point आएगा, उसको समझने के कोशिश करो, तीन बिंदू है, पहला बिंदू, section 4, 1 की non-compliant, section 4 में internal committee गटित होती है, तो internal बोलो तो organization के अंदर, तो organization के अंदर तो constitute करने का काम, employer ही करेगा, अगर वो उसने नहीं किया है, तो, दूसरा यहाँ पर क्या बिंदू लिखा हुआ था, कि उसने section आपके 13, 14 और 22 को comply नहीं किया, 13 हमने अभी पड़ा, जब उसके अंदर मामला गलती साबित होती है नहीं होती, तो क्या करना है, 14 अगर false complaint भी क्या कारवाई करनी है, और 22 है annual reporting, 14 तो क्या है, false complaint में short में लिख लेता हूँ यहाँ पर, false complaint का, अगर कोई matter बनता है, तो, 13 के allegation अगर साबित होते हैं, तो, और नई साबित होते हैं, तो क्या करना है, 22 के अंदर आएगा आपके report देना, क्या होता है, इसको annual reporting करनी पड़ती है, यह उसने अगर नहीं की, और यह अपराद पहली बार किया है, first time, first time, तो 50,000 से मामला maximum चला जाएगा, और अगर यह उसन का license भी निरस्त किया जा सकता है, और punishment twice भी हो सकती है, क्या क्या हो सकता है, यहाँ पर, second time अगर वो cheat करेगा, तो उस case में दुगनी punishment उसके अपर थोपी जा सकती है, और उसका जो license है ना, वो license cancel किया जा सकता है, दोनों बात यहाँ पर mention कर रखी है, employer के point of view से मुझे बताओ section जो हमारे सामने आ रखा है liability का, 26, कोई confusion है क्या, कोई confusion नहीं रखना है, सीधा साधा section है, सीधी सी बात करता है कि employer की जिम्मेदारी है, internal committee गटित करेगा, पहला point, employee की responsibility है कि section 13, 14 और 22, 13, 14 और 22, अब अब अपन section में बात कर सकता है, क्योंकि हम लोगों ने section को अच्छे तर लिया, ठीक है, तो 13, 14 और 22 की compliance नहीं की, तो, और या फिर तीसरा कोई other non-compliance act को उसने अगर follow नहीं करवाया, तो इसमें एक और जोड़ दो, अगर उसने इस act को follow नहीं करवाया, ये तो पहला, दूसरा, और तीसरा, other non-compliance, अगर अन्ने किसी तरह का उसने non-compliance किया है, त तो situation के अंदर भी उसके उपर penalty लगाई जा सकती, कितनी penalty, पचास अजार, पहली बार करेगा तो, second time करेगा तो दुगनी हो सकती है, और उसका license cancel किया जा सकता है, लेकिन एक point यहां पर ध्यान लगना, जब वो second time भी कर रहा है न, तो higher punishment is prescribed under any other law, for the offense, for which accused is being prosecuted, the court shall take due cognizance, अ अगर उसने जो अपरात किया है, वो किसी और कानून के अंदर भी मान लो punishable हो, और वहां पर भी किसी तरह का punishment का प्रावदान आ रहा है, penalty का प्रावदान आ रहा है, तो court उसका decision लेते समय, कुछ कारवई करते समय, उस point को भी ध्यान में रखेगा, तो वाजीब सी बात है, नेगोशिबल इंस्टुमेंट एक्ट है, सपोज करो, interim compensation का order हुआ है, तो CRPC के 357 गंदर कोई compensation बनता है, तो उसको ध्यान में रखा जाएगा न, वही principle, वही concept यहां पर भी लागू है, जो किया गया, तो यह रहा concept किसका, employer का, employer के बारे में आपको 26 विशेश रूप से ध् समन्नी है, तो देखो, एक तो आपको section 4 अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है, section 13 ध्यान रखना है, 14 ध्यान रखना है, 22 ध्यान रखना है, 26 ध्यान रखना है, ठीक है, यह section अगर आपने, मतलब एक keyword से आप यह वाले section cover कर सकते हो, अब थोड़ा सा आईए मैं आपको confuse क कर रखा है, पता है, नहीं पता होगा, सुन लो, जब हम section 2 में जाते हैं, कहां पर जाएंगे, section 2 के पास में, तो section 2 के अंदर भी एक particular clause आता है, जो employer को define करने का काम करता है, क्या करता है, employer को परिबाशित करने का काम है, जो करता है, और उसकी जो परिबाशा है, बहुत परी definition कौन सी है, फटा फट से answer दो, section 2 के अंदर जो 16 अलग अलग परिबाशा हैं दे रखी है, सबसे lengthy, सबसे बड़ी परिबाशा कौन सी है, बताए, फटा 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 answer आना चाहिए, मज़ा आए तबी तो, क्या मेरी आवाज आप लोगों तक पहुँच रही हैं, तो आपके कमेंट मुझे काहें नहीं दिख रहे हैं, हम, yes, might be, there are certain, अभी तो धड़ां से गिर जाते, बच गए, कोई बात नहीं, बचाने वाले के हाथ जो है, वो गिराने वाले से कहीं ज़्यादा लंबे होते हैं, ऐसा सुना था, अब ये माइक का वायर जो है, वो मुझे ज़रूर गिरा के बैट था, but don't worry, हाँ, employer की, सबसे बड़ी जो परिबाशा है, वो किसकी है, employer की दे रही है, अब देखो, यहाँ पर क्या आजाएगा, इसके अंदर इसने लंबी च्रोडी परिबाशा दे रही है, उसको आसान कर लेते हैं, आजाओ, देखो, इसके अंदर clause 1, clause 2, clause 3 और clause 4, चार clause दे रहे है section 2 का, जो यह M वाला point है, section 2 का, जो यह clause M है, इसके अंदर, section 2 का, clause M वाला जो point है, सबसे पहला point, याद रख लेना, सबसे पहला point है, HOD, लिख लो इसके आगे, head of department, मतलब उस department का, जो head होगा न, वो basically क्या है, एक तरीके से, उसका employer है, जो कहा जाएगा, पहली बात, दूस second point में, जो person responsible है, management करने के लिए, यानि कि manager, manager ही तो होता है, responsible management करने के लिए, तो जो person management करने के लिए, responsible है, वही क्या होगा, वहाँ का employer है, जो कहलाएगा, तीसरा बिंदू, person जो contractual obligation, discharge कर रहा है, employee के प्रति, यानि कि तीसरी category कौन सी बन जाएगी, यहाँ पर, person, ऐसा person, जो contractual obligation को discharge कर रहा है, contractual obligation को discharge करने, उसको पूर्ण करने वाला, discharge करने वाला person जो है, वो employer कहलाएगा, और चौथा, dwelling house के अंदर, यानि कि निवास इस्तान है, dwelling house का, तो जो जैसे माल लोपन ने maid रखी है, तो उस maid के लिए employer कौन हुआ, आपने घर पे कामकाज के लिए एक नौकरानी रखी है, तो उस नौकरानी का employer कौन होगा, तो जो उसकी नौकरानी की जो घर की सेवाएं हैं, कामका, जाडू, पोचा, फटका, वटका, जो भी है, सेवाओं का benefit लेने वाला, यानि की beneficiary of services, वो क्या कहलाएगा, उसका employer है, जो कहलाएगा, beneficiary of services, beneficiary ब बात, contractual obligation, discharge करने वाला person, और चौता, beneficiary of services, इन सभी को section 2M के तहत, employer, यानि की, नियोजग कह दीजिए, नियोकता कह दीजिए, कहा जाएगा, ओके, तो ये बड़ी definition को थोड़ा सा आसान कर लो, अपने तरीके से, देखो, keyword जो है न, ये concept हमारे काम को आसान मना देता है, keyword क जो concept होता है, वो हमारी working को थोड़ा easy going weekend that decide है, जो करवा देता है, ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे यहाँ पर next point पर, ये तो था पहला point, employer के समन में, अब दूसरी बात करते है, समझ नहीं आया 2G, अरे कृष्टी, समझो, कोई बात, लंबी definition है, लंबी definition है, तो हम उसको य department का head, उसको employer समझा जाएगा, पहली बात, ठीक है, दूसरी बात, यहाँ पर, institution के अंदर, उस organization में, जो management करने के लिए responsible person है, यानि की manager, उसको employer समझा जा सकता है, अगर पहले वाला case cover नहीं हो रहा है, तो, तीसरी बात, यहाँ पर, जो वेक्ती, employee के परती, अपनी contractual obligation discharge करत है, उसको employer माना जाएगा, और चौथा, जो mad के case में, domestic place के case में, जो benefit लेते हैं सेवाओं का, उसको क्या माना जाएगा, उसको जो है एक तरीके से, यह considered है, जो किया जाएगा, क्या employer, sir 2M लिखा है, oh very good, thank you, किसे ने कहा यह correction, राजेशी, बहुत बढ़िया, हाँ, यह नहीं आया, 2G, सई कर दो, इसको सई कर दो, यह क्या है, कि जो तार ने उलजाया था ना, तो हम उस भावनाओं में खो गए थे, और इंसान जब भावनाओं में खो जाता है, तो मामला गडबड़ हो जाता है, इसलिए कहते हैं, control में रखो, किसको, भावनाओं को, और किसक में आई नहीं, चलो, 2G कर दो, इसको सब कुछ ठीक हो जाएगा, very good, अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर, यह तो सीन रहो गया, हमारा 2M का, basically बात क्या कर रहे दे, मैं आपके सामने कुछ character के बारे हम बात कर रहा था, है ना, तो एक character को हमना भी complete किया है, employer, अब आते हैं हैं अपन दूसरे character पर, अभी हम लोगोंने section 2-5 पढ़ा, हस रहे हैं, देखो कितने बदमाश है, मतलब मैं गिरने वाला था और यहाँ पर हस रहे हो, है ना, ठंडे पाणी गिराने का शराब दे, दूँगा ध्यान रखना, चालिए, तो अब दूसरा character आता है हमारे पास म क्या होगा, तो उसकी duties आपको section 20 के अंदर मिलेगी, जरा निकालो section 20 एक बार, एक बार section 20 पर आजाओ, और अब यहाँ पर इस चीज़ को समझने की कोशिश करना है, कि duties क्या क्या है, देखो, पहला act है, monitor करना, कोई भी जो timely submission है, reporting हो रही एक नहीं हो रही, उसको monitor करना, ठी कि जरूरी हो for engaging non-government organization, creation of awareness, etc. यानि कि दो बातें यहाँ पर, इसके दो duty आ रही है, पहली duty के आ रही, section 20 के तरह, कि इसको है, जो monitor करना है, कि इसको, जो committee की reporting है, उसको, कि committee जो है timely report दे रही है, या नहीं दे रही है, आप देखो, यह जो सब्द है, reporting, इसके पर मैं आपको पूरी detail बताता हूं, report का मामला funda actual में है क्या, देखिए, यह जो committee होती है, चाहिए, वो आपके local committee हो, या फिर आपके internal committee हो, इन सब को क्या करना पड़ता है, इन सब को एक stage पर आके annual reporting, annual, वार्षिक reporting होगी ध्यान रखना, साल में एक बार जो है, reporting है, जो करनी पड़ती है अब reporting कौन-कौन करता है, कब-कब करता है, इसके बारे में दो section deal करता है, पहले उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, चलिए, यहाँ पर एक शब्द लिख रहा हूं है, reporting, पढ़ते समय, एक section पढ़ते समय, अगर कोई शब्द आता है, तो उस शब्द को जब तक clear नहीं कर पर लो, पुराने वाला section हम समझ नहीं सकते, इसी आधार पर, इसी basis पर, उस topic को बीच में छोड़ को, अभी मैं आपको क्या बता रहा हूं, reporting का फंडा है, जो समझा रहा हूं, reporting जो है, हमारे इस बेरेक्ट में दो जगा पर होती है, ठीक है, दो जगाए कौन-कौन सी है, एक जगा तो है आपकी section 21, और दूसरी जगा है आपकी यहाँ पर section 22, दो जगाए है, जहाँ पर क्या है, reporting की बात आ रही है, एक चीज़ ध्यान लटना, इसमें जो भी report दी जाती है, वो end-ally दी जाती है, वार्सिक रूप से दी जाएगी, 21 के अंदर दो तरह का clause बनेगा, फिर से समझ लीजिए और हो सके तो अपने barrier के diagram में चिपका भी देना, 21 का clause 1 और 21 का clause 2, 21 के clause 1 के तहत क्या होता है, जो भी internal complaint committee है, ध्यान से सुनना इस point को, जो भी internal complaint committee है, उसको और जो local complaint committee है, उसको report देनी होगी, किसको report देनी होगी, उसको report देनी होगी, दी ओ, यानि कि district आफिसर यह आपके 21 का पहला सबसेक्शन दूसरा सबसेक्शन यह है कि जो डियो है उसको स्टेट गवर्मेंट को रिपोर्ट देनी पड़ेगी यानि कि जो आपका डिस्ट्रिक आफिसर है उसको राज्य सरकार को सुचित करना पड़ेगा कि साल बर के अंदर क्या-क्या मामल थे क्या हुआ क्या नहीं हुआ दो तरह की रिपोर्टिंग के लिए रहे है कमिटी को रिपोर्ट करना होता है डिस्ट्रिक आफिसर को डिस्ट्रिक आफिसर रिपोर्ट करेगा स्टेट गवर्मेंट को अब वापिस सेक्शन 22 में क्या है यहाँ पर जो एम्प्लोयर होते है section 22 के तहत जो भी employer employer वही जिसकी परिवाश आप 2G के अंदर पढ़ के आयो employer को क्या करना होता है employer जो होता है वो देता है reporting किसको district officer को ये 3 तरह की reporting आपके इस act में है report देने वाले जो funda है 3 तरह की reporting आपके act में है समझ लो 21 और 22 ये दो section भी साथ साथ में cover होगे 21 और 22 में यही बात लिखी हुई उनको मैं अलग से नहीं पढ़ूँगा simple सी बात लिखी है अब इस point पर आप वापिस आजाओ किस पे section 20 पे section 20 क्या गया रहा है monitor करना reporting को reporting कौन से आगी आपके 21 और 22 वाली तो ये आपस में link हो गया यानि कि section 20 का clause section 21 और 22 के साथ link करना ज़रूरी है अब देखो और क्या क्या डूटीज है इसकी दूसरा लिखा हुआ है awareness के miser फैलाना मतलब इस act में लिखी बातों को एक तरीके से NGO के माध्यम से आगे circulate करना awareness फैलाना ठीक है वो भी इसके तहत है जो आ जाएगा awareness वो काम जो हम में से कई candidate नहीं करते हैं अब ये वाला lecture था इमानदारी से बताओ कितने candidates ने इमानदारी से बताना मुझे कितने candidates ने अपने आसपास के ग्रूप में share किया कितने candidates ने क्या बताओ comment box में reply करो किसी ने किया होगा तो reply करेंगे ना सर मैं खुद बढ़ूँगा मेरे को RGS के अंदर qualify करना है किसी और को share किया वो इसने बढ़ा रहा रहा वो आगे बढ़ गया तो ये सोचने वाली बात है मैं insisting कर रहा हूँ इसमें देखो ऐसा कोई है नी मेरा कोई फाइदा वायदा होने वाला है कि ये networking है ने कि जितने लोग ज़्यादा देखेंगे फटापट मेरी income बढ़ जाएगी ऐसा ऐसा भी कुछ होने वाला नहीं है लेकिन सब सब एक सटन एक्स्टेंट तक हमें ये चीज करनी चाहिए अपने ग्रूप दोस्तों करना इसलिए शेयर करना चाहिए क्योंकि यार दिल से पढ़ाने का परयास कर और ये चीज दिल तक पहुँच भी रही है ये भी मेरा विश्वास है इसलिए जब कभी भी आपको लगे कि हाँ ये चीज अच्छी है इसलिए अच्छा पढ़ाया तो उसको अपने जूनियर से और दोस्तों वगरा में शेयर करना चाहिए चलिए आगे बढ़ता है यापर तो इस तरीके से ये सेक्शन 20 वाला पॉइंट सेक्शन 5, 20, 21, 22 तो इस तरीके से लिंकिंग इसकी बैठती है अब है हमारे पास तीसरा बंदा appropriate government अब ये अच्छे से समद लेना ये अच्छे से observe है जो करना आखिर share करना का है अरे share करना है अपने legal fraternity का कोई भी जो media group बना हुआ है कोई भी whatsapp बना हुआ है कोई भी telegram बना हुआ है अपने facebook के post पर भी आप share कर सकते हो क्योंकि after all हम सभी का connection तो legal ही है हम सभी को एक धागा जो जोड के रखता है वो है कानून तो अपना जो भी कानूनी circle नेट्वर्क है वहाँ पर share करना है अगर आपको appropriate लगे तो मैं फिर से गया रहा हूँ जबरदस्ती नी अपनी इक्षा का ये दिल का है वो करना है चरो अब appropriate government के बारे में बात करते है अब ध्यान से सुनना appropriate government के समन्ने भी आपको कुछ particular section जो है वो याद रखना है कौन से section आपके सामने आएंगे 23, 24, 25 और 9 और साथ में 30 भी यानि कि 5 section अगले 5 मिनिट तक आपने अपना attention बना के रखा तो इस sexual harassment act के 5 section आपके मुठी के अंदर होंगे चलिए अब बात करते हैं एक छोटा सा diagram बनाएंगे यहाँ पर appropriate government पहरा, दूसरा, तीसरा, चौथा और एक शोट नोट नीचे अलग से देखो, अब इसमें कौन कौन से section की मैं बात करने वाला हूँ सबसे पहले 23, फिर 24, उसके बाद में 25 उसके बाद में specifically 29 चार रोल है, किसके रोल है यह? यह रोल है appropriate government के यकीन मानो, यह जो चीज़ अगर आपने bear act में चाप दीना अपनी handwriting में लिख के चापना ठीक है, तो बहुत benefit मिलने वाला है सबसे पहली बात है 23 की appropriate government का रोल क्या है तो उसके रोल के अंदर 23 कहता है कि इस act को implement करवाना इस act को लागू करवाना appropriate government appropriate government का मतलब basically क्या होता है, या तो central government या फिर state government, अगर कोई central का organization है तो central government आ जाएगा, otherwise state government वहाँ पर apply हो जाएगा तो act को implement करना और दूसरा इसका रोल है monitor करना, इस act की activities को monitor करना, यह है आपका section 23 आगे बढ़ता है, 24 किस बारे में बात करता है, public awareness फैलाना, और यह जो committee के members है, इनके लिए training करवाना ठीक है, यानि कि 24 के अंदर दो बात है, पहला क्या बंदू आ जाएगा, public awareness लोगों में इस act के परती जागरुकता फैलाने का काम है जो करना, और दूसरा क्या हो जाएगा यह जो committee के members है उनके लिए prescription, यानि कि training, क्या कहेंगे इसको prescription वगरा की, training वगरा की अवस्ता करना, arrangement करना यह दूसरा कार्य है, 24 के तहत 23 के अंदर हमारे सामने क्या आगया, act को implement करना monitor करना, 24 में public awareness को फैलाना, training program करना, 25 के अंदर है, अब सुनना, कोई भी information मंगवाना, क्यानि कि calling information, यह आपके 25 में आजाएगा, calling information, कोई भी information जो है वो call करना, number one, और number two के अंदर क्या आजाएगा, किसी भी तरह के records का inspection कराना inspection बोलो तो निरक्षन करवाना किसी भी तरह के record का जो है क्या करवाना, inspection जो है वो करवाना, inspection बोले तो निरक्षन जो है वो करवाना, यह भी 25 के तरह appropriate government, देखो mains का जो सवाल आएगा न, उसके अंदर आपसे especially पूछा जा सकता है कि what is the role of appropriate government under sexual harassment act 23, तो वहाँ पर अगर आपको यह बिंदू याद रहेंगे न, सिधा mind के अंदर क्या हो जाएगा, वो set है जो हो जाएगा, और 29 के अंदर क्या है 29 के अंदर कई सारे point पर rule making power है क्या है, rule making power जो है, वो कहां पर mention कर रखी है, 29 के अंदर provide कर रखा है, और इसके अलावा, एक मात्र section जो और बचता है, वो आपके सामने आएगा section 3030, section 3030 के अंदर कह रखा है कि अगर इस act में किसी तरह का कोई difficulty आता इसको समझने में, तो इस difficulty को कौन remove करेगा तो इस difficulty को remove करने का काम, जानक न, appropriate government नहीं, यहाँ पर simply लिखा हुआ है, central government, कौन करेगा, CG, यानि कि केंदर सरकार जो है, किसी भी तरह की difficulty को remove करने का काम करेगी, यह बात ध्यान में रखना तो इस तरीके से, एक keyword से, हमारे 5 shot लग सकता है एक balling क्या match में hit गया, सीधा 6 चला गया तो यह उसी तरह की ball है आप 5 run directly ले सकता हूँ यानि कि 5 section को सीधे तोर पर cover है, जो किया जा सकता है ओके, तो अब मेंली क्या बात है, मेंली बात इतनी सी है कि हमें, जैसे इस वाले point पर यह जो बिंदू हमारे सामने आया appropriate government का, तो यहाँ पर हमें section 23, 24 25, 29 और 30, इन 5 section को इस तरह से cover कर लेना चाहिए तो देखो, 5, 6, 7, उसके बाद में 8, 9, 10, 11 तो कहने का मतलब तकरीबन 10, 11 section जो है ना इस एक diagram से आप clarify कर सकते हो, और यह benefit होता है, diagrammatic representation का जब किसी चीज को हम इस तरीके से अलग तरह की presentation में लेके जाते हैं तो यह benefit आपको वहाँ पर दिखेगा ओके, तो यह diagram बनाओगे, हाँ या ना, किसी भी तरह का doubt है तो पूछते वे चलो, what is the sexual arrangement, अरितानिया जी, या तो आपने बहुत class late join की है, आराम से अब देखना, शुरुवाती पार्ट में sexual arrangement को बहुत अच्छे से detail में discuss किया है, ठीक है अब main जो चीज हमारे सामने आईगी, वो कौन सा point आएगा वो ये है, कि इनके अलावा अब बचता क्या क्या है, तो अब अपन उन sections पर बात कर लेते हैं, जो हमारे लिए अभी pending रहे हैं, देखो अब यहाँ पर definition वाले पार्ट में आपको कौन कौन सी चीजे अलग से और देखनी चाहिए उस पर मैं थोड़ा सा जिक्र कर लेता हूँ अब निकालो आप section 2 अच्छा एक चीज और है, वो भी हम क्या कर सकते हैं, hand to hand to हैं कर सकते हैं इस एक्ट के बारे में आपको कुछ बेसिक बात बताओ मैं, तो section 1 जो है न, उसको अगर आप पढ़ोगे section 18, 28 के साथ में section 28 के साथ में section 1 बताता है कि यह एक्ट जो है, वो कहां कहां पर apply होगा ठीक है, और section 28 यह कहता है कि यह जो एक्ट है न, यह किसी अन्य एक्ट पर प्रभाव नहीं डालेगा, बोले तो यह overriding act नहीं है एक तो होता है न, notwithstanding containing any other law यह शब्द जहां पर लिखा रहता है वो कानून अपने आप में overriding होता है, अत्ती प्रभावी होता है लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है यहाँ पर section 28 जो है वो इस कानून को दूसरे कानूनों के अधीन ही रखता है मतलब दूसरे कानून के उपर कोई negative प्रभाव इस कानून का नहीं पढ़ सकता, ठीक है तो यह सारी बाते कहेंगी अब देखो section 2 के अंदर जो definition आपको ध्यान में रखनी चाहिए agreed woman agreed woman का मतलब workplace और साती सात में dwelling place दोनों जगापर, कारी स्तिल पर भी है और घरेलूर पर भी काम करने वाले कोई made हो गयर वहाँ पर भी apply होता है एक मज़दर बात यह है कि जब आप इसमें employee या worker की definition देखोगे न इसमें सभी तरह के employee को cover कर रखा है ध्यान से सुनना मेरी बात को इसके अंदर हर तरह के employee permanent हो या contractual हो temporary हो या regular हो contractual अधारत पर हो या फिर एक तरीके से pay roll पर हो कुछ time के लिए आता हो या full time हो या part time हो सभी तरह के employees हैं उनको इसने cover कर रखा है ठीक है ये ध्यान रखना exam में के अंदर point आए तो जितने भी employees हैं सारे एक तरीके से covered है इसके अंदर तो यहाँ पर आपको एक to agreed woman की परिवाशा यानि कि कौन कौन की definition आपके लिए माइने रखेगी उसको समढ़ लो तो definition clause के अंदर हमें जिन definition को अच्छे से देखना है वो रहे जाएगी सबसे पहले section 2 का clause A agreed woman उसके बाद में section 2 का clause E यानि कि domestic worker section 2 का clause F यानि कि employees एक अंदर क्या क्या आ जाएगा section 2 का clause D यानि कि employer वाला point इसके अंदर है जो cover किया जा सकता है उसके बाद में आप सीधे आजाईए कहाँ पर 2N पर या इसमें भी जा सकते हो 2M ये भी देख ले ना कुछ है नहीं वैसे respondent की बात कर रहा है 2N is very important 2N जो है ना जिसने sexual arrangement के हमने इसका meaning जहाँ से समझा है वो point आपके आ सकता है 2O के अंदर जो आपके workplace की बात है वो covered है और that's all unorganized sector का भी कुछ खास point नहीं है यानि की 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये 7 definition out of 16 16 मैं से इन 7 definition पे थोड़ा अच्छा observation जरूर रखेगा ये exam में पुछी जा सकती है या हद से जद तक आप चाहो तो 2P को भी डाल दो जाकि वो unorganized sector के बारे में बात करें बाकी अंदर से ऐसा कोई अलग से concept नहीं है जो किसी भी तरह के से हमें confuse कर सके ठीक है तो मोटा मोटी रूप से ये सारी बाते जो है वो आपके सामने मैंने यहाँ पर रखी है अब आपको जो 2-3 और चीज़े है जैसे देखो कौन-कौन से section हमारे है जो है अभी भी pending रह सकते है उनके पर बातचीत करें अपन एक बात पूरा bear aid निकालो bear aid हाथ में ले लो अगले 10 मिनिट के अंदर अगले 10 मिनिट के अंदर bear aid के पूरा अपन फटा-पट रिकॉल करने वाले है मतलब bear aid के page पलटते जाएंगे और चीज़ों को समझने की कोशिश है जो करते जाएंगे सबसे पहले preamble preamble को हमने शुरात में diagrammatic तरीके से समझाए तो इसको जरूर reply कर देना उसके बाद सब section 1 applicability के बारे में बात कर रहा है normal चीज़े solar definition में से 7 important definition कौन-कौन सी है वो मैंने आपको tick कर वा दिये आप उनको एक बार अलगा सा go through कर लेना अंदर का कोई भी point ऐसा नहीं है जो confusion create करे section 3 पूरा detail में पढ़ा है word to word prevention of sexual harassment के बारे में section 4 जहाँ पर internal complaint committee इसका भी post-martem किया है बकादा एक diagram बना के, chart बना के section 5 में district officer के appointment की बार discuss की जा चुकी है section 6 के अंदर local complaint committee का constitute करना section 7 पढ़ा नहीं है लेकिन मैं आपको इतना बता देता हूँ जिस तरीके से section 4 के members के बारे में हमने पढ़ाएं वैसे कि section 7 है एक chair person होगा, एक member होगा जो थोड़ा सा किसी NGO वगरा से बिलोंग करेगा एक member जो होगा वो आपके nominate किया जाएगा, किसी संस्ता वगरा से block, तालुका से और साथ-साथ में ex official member होगा कौन, जो महिला work department का अधिकारी है, आपके responsibility तीन साल के लिए इनका appointment होता है removal कब हो सकता, ये भी हम discuss कर चुके तो section 7 के अंदर उनका removal, कौन-कौन members होगे वगरा, उसके बारे में बात चीज़ आपको मिलेगी grants and audit, central government इस तरह की local जो complaint committee होती है, इनकी audit कराती है state government वगरा भी इनकी audit करा सकती है ये लोग क्या है, ये लोग सरकारी fund से चलने वाली संस्ता है, local complaint committee एक सरकारी fund से चलने वाली संस्ता है, तो उसका audit करा जाएगा जो भी संस्ता सरकारी है उसके grant and audit होती है, उसको सरकारी निवेश मिलता है उसका अंकेशन आडिट किया जाता है section 8 में उसके आडिट की बात section 9 में complain करने वाला point section 10 में conciliation यानि की सुलव कराना का परियास section 11 में inquiry की बात हो रही है section 12 के अंदर interim action क्या क्या ली जा सकते है पड़े थे ना transfer किया जा सकता है उसको leave पर छोड़ा जा सकता है या other कोई reason other कोई relief है जो दिया जा सकता है फिर section 13 के अंदर जो भी जाज report के अंदर allegation prove होता है तो क्या करेंगे not prove होता है तो क्या करेंगे section 14 के बात आती है जहांपर क्या था कि अगर कोई false malicious complaint दर्ज हुई है कोई अगर द्वेश पून्य मित्या लगा है आरोप लगा है तो वहाँ पर क्या से चीज़ों को create के जाएगा compensation कैसे determine करना है 5 factor है mental trauma career opportunity का loss medical expenditure income और financial status क्या है और feasibility कितनी complaint की मतलब उसको संदाय करने की साध्यता संभव है कि नहीं है 5 factor से compensation को decide करेंगे section 16 पड़ा है publish नहीं कर सकते नाम बगर detail को करोगे तो section 17 के दर क्या हो सकता है आपको penalty लग सकती 18 में appeal के प्रावधानों को discuss कर चुके है 19 में employees की अलग-अलग duties है simply read out करना है simply read out करना है आपको इसके अंदर कोई concept वाली बात नहीं है 20 के अंदर district officer की duty 21 के अंदर reporting 22 में reporting 23, 24, 25 ये point भी discuss कर चुके है penalty का point 26 discuss किया जा चुका है yes 27 पे आ जाओ ये point हमारा अभी तक pending है इस point पर अपन थोड़ी सी बाचित यहाँ पर करता है देखो कोगनिजेंस कैसे लेगा कब लेगा ये point हमारा pending रहा है बाकी लगबग इस पूरे बेरेक के उपर चर्चा हो चुके है 27, कोगनिजेंस लिया जाएगा जब agreed woman या committee के दारा कोई authorized person जो है court के अंदर आके क्या करेगा इस तरीके से complain करेगा तब, तब court क्या कर सकता कोगनिजेंस लेगा प्रसंग्यान लेगा अदर्वाइज नहीं judicial magistrate first class ही लेगा इसका कोगनिजेंस और दूसरी बार ये एक non-cognigence offense है कैसा ये non-cognizable offense है यानि कि एक तरीका असंगे अपराद है section 28 ये एक किसी अन्य कानून के derogation में नहीं है rule making power 29 के तता आगी और साथ-साथ difficulty को remove करने का point जो है वो हमारे साथ में यहाँ पर discuss होता है basically क्या है किस class में ऐसा नहीं था कि ये point जो है हमको आसानी से समझ में नहीं आ रहा है easy point है कुछ नहीं है इसके अंदर मतलब अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इस कानून के अंदर जो चीज़ें आपको अच्छे से observe करनी है जिन चीज़ों को आपको समझना है वो बस खाली ये वाले point ही है आप देखिए कितने सारे diagram जो है हमने आज की class में create किया है आज की class के अंदर अगर subject wise में बात करूँ न तो मैं सिर्फ आपके सामने दो slide ही लेकर आया था एक तो ये भवरी देवी वाले case की पूरे की पूरी class हमें revise करने वाला हूँ पुरा attention रखना है अच्छे से ठीक है भवरी देवी के काम से विशाका की guideline के case से हमने मामला start किया था अगले 10 मिनट तक नजर हटानी नहीं है दुरगटना घटवानी नहीं है बवरी देवी के case से हमने मामला start किया था विशाका guideline का जिक्र किया effective date बदाई 8 chapter इसके अंदर 30 sections है उसके बाद के अंदर ये picture तो ऐसे ही आपको दिखाने के लिए main यहां से हमारा सारा मामला start हो था preamble को हमने दो भागों में divide करके अच्छे तरीके से समझना इस act का purpose किया है इस act को क्यों in act किया गया है उद्देश शिका की साहिता से diagrammatic तरीके से सीका बाद में main बिंदू को समझो section 3 का जो clause 1 है वो इसका charging section है वो main बात कहता है कि किसी भी महिला के साथ में workplace पर sexual harassment नहीं होना चाहिए वो point यहां पर आपके सामने आएगा then after यह हमने procedure समझी कि यहां पर पहले वो complain करेगी complain 3 महीने के अंदर होनी चाहिए तीन महीने और बढ़ाए जा सकते है उसके बाद committee जो है उसके अंदर जो अलगलग committee कौन कौन जी होती है वो भी सारा point यहां पर हमारे सामने जिक्र होता है section 4 के तहर्ट जो है internal complaint committee इसका पूरा post-martem हमने किया सब section wise section 4 के सारे aspect को अच्छे तरीके से observe है जो कर रखा है section 16 का भी point हमारे सामने discuss हुआ था यह जो अलगलग committee उनकी process क्या रहेगी तो वो सुलह कराने का परियास करेगी settlement होगा तो क्या होगा settlement नहीं होता है तो क्या होगा inquiry के दौरान कौन कौन से interim order पास की जा सकते है यह वाला बिंदू यहाँ पर आया था अगर prude हो जाता है तो कौन-कौन से आदेश निकल सकते हैं not prude होता है तो false complaint का section कौन सा होगा इस तरीके कौन-कौन से order जो है वो applicable है साथ ही साथ में अलग-लग 3 character employer, district officer और appropriate government इन 3 character की मदद से लगबग 10-11 section को government का क्या-क्या role है 23, 24, 25, 29 और 30 की तएद यह वाली बात यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी और last में reporting का point जो है अच्छे डिसकस हुआ है और साथ-साथ में नियोकता का क्या-क्या role है employer का क्या-क्या role है अलग-लग section से उस point को भी हमने observe किया यह सारी बाते हैं किसके समद में थी हमारे इस part से यानि कि sexual harassment act point को इस तरह के से basically हम लोगों ने cover करने का effort किया अब मुझे बताओ conceptually यह act आपको समद में आया अग निया बताइए conceptually मतलब इस act के अगर concept की बात करें तो funda clear हुआ कि नहीं हुआ आप मैंसे कितने candidates हैं जो first minute से class attend कर रहा है yes में लिखिए एक बार yes में लिखिए आप मैंसे कितने candidates हैं जो first minute से इस class को attend कर रहा है comment box में yes करना okay yes चलिए तो जिन candidates ने first minute से class को attend किया ना उनकी guarantee मैं लेता हूँ कि इस दो गंटे के अंदर ये act उनके mind में set हुआ है हाना सिब जरूरत क्या है एक दो बार इस lecture को और देख लेना एक दो बार इस lecture को और देख लेना बाकी इसमें कुछ point नहीं हो बचेगा हाना जो candidate पीछे से जुड़े है इसका मत्त उसनोंने पूरे act को observe नहीं किया है ठीक है तो उनको करना होता है देखो मैं चाहता था कि जितने भी तीन additional act है ना examiner को अफसोस हो क्यार ये मैंने जोड क्यों दिये इससे candidate के number तो कटनी रहा है क्यों नहीं कट रहा है क्योंकि उसने linking law से पढ़ाई कर रही है और और तो कोई अपना promotion करेगा नहीं हमीं करना पढ़ेगा खेर तो this is all about the sexual harassment prevention of sexual harassment at workplace act 2013 ठीक है चले अब यहाँ पर 3 minute मैं आपसे all लेता हूँ और 3 minute के अंदर इस पूरे act को इस पूरे act को हमें क्या करना है एकदम मतलब डंके की चोड़ पर clarify करते हुए आगे बढ़ जाना है ठीक है तयार हो ready हो yes or no पताइए मुझे उसके according फिर हमन क्या करते हैं segment को start करते है segment को बोलो तो section 1 से लेकर section 30 तक की सारी चीज़े है अभी one by one हम क्या करने वाले है clear है जो करेंगे ready तयार हो चले तो prevention of sexual harassment act 2013 का जो कानून है 8 chapters के अंदर divide हो रहता है 9 December को लागू हुआ था 38 section के अंदर इसका पूरा segment जो है वो divide होता है सबसे पहले subsection 1 आता है जो कहता है ये कानू जो ओल और इंडिया के अंदर लागू होगा इसकी basic application के बारे में बात करता है उसके बाद section 2 आता है जिसमें 16 अलग-अलग definition है लेकिन हमें कुछ selective definition ही ध्यान में रखनी है जैसे employer कौन होगा employee कौन होगा sexual harassment का मतलब क्या होता है यहाँ पर workplace का मतलब क्या होगा वगरा ये basic बात definition कोई mind के अंदर set रखना है तीसरा section सबसे important है prevention of sexual harassment ये दो भागों में divide होता है इसका जो subsection 1 है वो इस act की charging line है जो कहता है कि sexual harassment नहीं होना और बताता है जैसे preferential treatment detrimental treatment वाली बात हो जाएगी या फिर employment के समन्दे कोई धंकी वगरा देना है ये सारे point वहाँ पर cover होंगे humiliative behavior वगरा and all then after हमारे सामने फिर यहाँ पर जो है शुरू होता है section 4 जहाँ पर अपनने ये committee जो होती अलग-अलग committee उसके बारे में बातचीत करता है तो internal complaint committee section 4 के अंदर employer खुद constitute करेगा ठीक है ये बात हमको ध्यान में रखनी है इसमें कौन कोन होगा एक presiding officer होता है दो अन्य सदस्य होते है जो legal और social knowledge को रखते हैं एक अन्य सदस्य और होता है ध्यान रखना इसके अंदर जो presiding officer mostly क्या होगी एक महिला होगी ठीक है then after हमारे सामने बात आती है local complaint committee के संदर में ये जो local complaint committee है ये कौन सी committee होगी local complaint committee का मतलब ये है कि एक district officer जो है वो इस्तानिय district officer के जारा क्या किया जाएगा इस्तानिय इस्तर पर जो है committee बनाई जाती है और district officer कौन होगा जिसको section 5 में न्यूक्त किया जाता है ये generally collector है वो person इसके अंदर होता है section 6 के अंदर constitution होगा इसकी committee का इस committee के अंदर भी कितने members होगे एक chairman होगा वहाँ पर एक अन्य सदस से और होगा जो एक तरीके से वहाँ के local तालूका को represent करें एक सदस से specifically वहाँ पर social और legal knowledge का वाला बंदा होना चाहिए और एक ex-officio member होता है जो महिला work department का responsible officer है section 7 के अंदर इन members की क्या-क्या एक तरीके से remove कप किया जा सकता है वहाँ पर उसको observation किया जाता है section 9 में main complaint lodge की जाएगी section 10 के अंदर सुला कराने का cancellation कराने का परियास होगा section 11 के अंदर फिर inquiry होगी जब सुला नहीं हो पाती है section 12 के तरह interim inquiry क्या-क्या section 13 के अंदर final जो recommendation है committee की तरफ से दी जाती है section 14 में false complaint का मामला बनता है तो उसको deal किया जाता है section 16 के अंदर जो है publication वाली बातों को section 15 compensation determined किया जाएगा 5 factor से section 16 के अंदर publication को क्या कर रखा है मना जो है कर रखा है publication जो है नहीं कर सकते इन चीजों का करोगे तो section 17 के तरफ के ओपर क्या की जा सकती है penalty जो है वो impose यहाँ पर की जा सकती है इसके अलावा अगर बात करें section 17 के बाद appeal के provision section 18 के अंदर आएंगे normal rules के according जिस court में appeal होती वहाँ पर क्या की जाएगी appeal है जो की जाएगी appeal चार तरगे order के खिलाब section 13, subsection 2 section 13, subsection 3 के 1 और 2 section 14 का subsection 2 और section 17 ने खिलाब appeal जो है की जा सकती है employers की क्या क्या duties होगी वो आपको कहाँ provide मिलेगी वो मिलेगी section 19 के अंदर जो है देर की है उसके बाद में जो आपका district officer होता है उसके क्या क्या duty होती है वो duties आपको कहाँ पर मिलेगी section 20 के अंदर 2-0 section 19 then after start होता है प्रावजान reporting का अलग-अलग time पर reporting करना जैसे 21 के अंदर reporting करने की बात आ जाएगी उसी के साथ जो 22 है अच्छा reporting भी धियान लगना एक तो जैसे committee की ते reporting की जाएगी district officer को एंपलियर जो है वो district officer को reporting करेगा district officer state government को reporting करेगा इस तरीके से पूरा situation जो है वो create यहाँ पर होता है 22 के अंदर employer के दार reporting करना 23 appropriate government implement कराएगी एक को awareness फेलाएगी 24 में appropriate government इस act को एक तरीके से publicity बगरा करेगी then after 25 के अंदर information call करना record का inspection करना इसकी duty बनता है किसका appropriate government का 26 के अंदर आप देखेंगे तो इस act के अगर non compliance होती है employer के द्वारा तो penalty लगा ही जा सकती है पचाहजार की पहली बार और second time करेगा तो license cancel हो सकता है और maximum twice जो है एक तरीके से कहीं की punishment दी जा सकती है 27 में court cognizance जो है वो या तो उस agreed woman की complaint पर या उसके द्वारा या committee की तरह किसी authorized person की complaint पर cognizance लेगा non-cognizable तरह का offense है जो इसके अंदर कहा जाएगा judicial magistrate first class का cognizance लेगा 28 के अंदर ये act जो है derogatory नहीं होगा overriding नहीं होगा 29 में rules बनाने की power जो है वो appropriate government के पास में और अगर किसी तरह का difficulty आता है तो इसको remove करने की power जो है किसके पास में central government के पास में होगी this is all about the criteria of 2013 act चलिए अब इस last वाले जो 2-3 minute है इनको भी अगर आप थोड़ा सा recall कर लोगे mind में न तो भी कहीं हद काफी हद तक इन चीजों का अब अच्छे से observe है जो कर पाऊगे तो ये था सारा मामला 2013 के act according दिमाग के अंदर मामला set हुआ yes or no देखो अब इसमें कुछ एक सवाल वाल सवाल करने के बारे में भी आपका mind चल रहा होगा सवाल आज सवाल नहीं करेंगे क्योंकि आज हमारा मद्यपरदेश का जो पेपर है जैसे ही वो आएगा फटापट उसके टाइप प्रिंटिंग करकर आके उसकी भी क्लास लेनी है आज हो सकता है आपको यूटूब पे मेरी दो क्लासेज और मिले एक क्लास मद्यपरदेश सीजे के सेकिंड पेपर का लाइव सॉलिशन और दूसरी क्लास मद्यपरदेश सीजे का जो फोर्थ पेपर है उसका लाइव सॉलिशन ठीक है कमिटमेंट तो नहीं करूँगा लेकिन कोशिश करूँगा कि वो दोनों क्लासेज आज की तारिक में आपके सामने उपलब्द हो ठीक है बस आपसे एक ही चीज आता हूँ जज बनने का ड्रीम पूरा खड़ लो यार ये मौका हाथ से निकल गया तो बुड़ापे में क्या कहानी सुनाओगे अपने पोते पोतियों को ये कहोगे कि मैंने तो हाती छोड़ दी फिर मत हाड लिया एफर्ट ही नहीं मारा मस्त वाला एफर्ट करो मस्ती से करो और ठकने आपको दूंगा नहीं ये मेरा प्रॉमिस है आपसे ठीक है पस चलते रहो चीजों को अब्सर्व करो अच्छे से आगे बढ़ो और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना सरस्वती सरस्वती की ज्यान की बड़ी अच्रत सी बात है जो बाटे त्यों त्यों बड़े बिन बाटे घटी जात तो जो भी नौलेज आता है नहीं उसको आगे अपने दोस्तों के साथ में इसलिए शेयर करो कि उनका भी भला हो आपका भी भला हो और ये क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में रिपलाई जरूर करना मुझे बताना और क्या-क्या चीज़े हैं जो आप एक्सपेक्ट करते हो कि वो मेरदारा होनी चाहिए लाइव यूटूब पर उसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हो और at the end I must say have a great Sunday but stay tuned दो क्लासेज और आ सकती है schedule क्या रहेगा क्लासेज का तो सीधी सी बात है probably दो बजे और शान को 7 बजे वो क्लास का टाइमिंग रहेगा लेकिन इसके लिए आपको telegram channel से connect रहना है ताकि कुछ भी उपर नीचे हो तो आप तक सूचना पहुच सके चले so that's all for today have a linking salute to you all thank you thank you so much